Hello everyone, welcome to Chetan Bharat Learning and welcome to the part 1 series of August 2020 current affairs compilation. ठीक है, तो हम लोग अभी तक सितंबर टू मार्च 2021 तक करंट अफेयर कर चुके हैं। आज हम अगस्त के पार्ट 1 करेंगे, कल हम अगस्त का पार्ट 2 करेंगे। ठीक है, तो जितने भी करंट अफेयर न्यूज़ में रहे थे अगस्त मंथ में, जिसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस बन सकते हैं, अगर मुझे लगता है कि ऐसी चीज़ें हैं पेपर में जो आई हैं और एग्जाम्स में पूछी जा सकती हैं, तो आई ट्राइड कि सारे के सारे करंट अफेयर आप लोगों को मैं करवा दूँ। ठीक है, तो अगस्त के मंथ में जो भी चीज़ें आई थी वो मैंने यहाँ पर कंपाइल करके रखी हुई हैं, तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और शुरू करते हैं अपने पहले टॉपिक के साथ में। ठीक है, जो कि है Nagara architecture of Ayodhya's Ram Mandir. देखो, बहुत सारे इश्यूज हैं राम मंदिर के साथ में जुड़े हुए। रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने भी डिसीजन दिया था अपना, तो अब जो है अयोध्या में राम मंदिर बनेगा, ये तो कंफर्म हो चुका है। ठीक है, अब वो राम मंदिर जो है हमारे हमारे यूपीएससी के प्रिपरेशन के हिसाब से कैसे इंपॉर्टेंट है कि एक तो राम मंदिर का जो स्ट्रक्चर होगा वो कैसा होगा, है ना, कितने ज़्यादा उसमें पैसे खर्च होंगे, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। उसका बेसिकली आर्किटेक्चर कैसा होगा। हम आर्ट एंड कल्चर में पढ़ते हैं ना कि नगरा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है, द्रविड़ा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है, विसारा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर है, तो इन तीनों में से क्या इसका आर्किटेक्चर राम मंदिर का मिलता जुलता है किसी चीज़ से, या फिर तीनों का ये मिक्सचर है, तो किस तरीके से आर्ट एंड कल्चर के हिसाब से हमारे लिए रेलेवेंट है। ठीक है, तो हम लोग देखेंगे इसमें कि जो राम मंदिर है जो अयोध्या में बनेगा उसका जो आर्किटेक्चर है that is the Nagara architecture. ठीक है, नगरा आर्किटेक्चर है। रिसेंटली ये न्यूज़ में इसलिए रहा था क्योंकि अभी इसको इनॉग्रेट किया गया था कि अब से इसका काम शुरू हो चुका है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हमें देखना है कि आर्किटेक्चर कैसा है इसका, यही देखना है हमें। उसको अगर हम ऐसे एज एज सच मतलब रट्टा ना मारें तो आपको सिर्फ एक चीज़ इमेजिन करनी है। अगर आपने टीवी सीरियल्स देखे हैं, चाहे कहानी घर घर की है, चाहे क्योंकि सास बीवी बहू थी है, जो रिसेंट सीरियल्स है वो भी अगर देखे हैं, आपको पता है उन सीरियल्स में एक मंदिर ज़रूर दिखाते हैं, है ना। तो आपने उस मंदिर को इमेजिन करना है, खास करके जो स्टार प्लस के सीरियल्स हैं उनके रिगार्डिंग। तो वो जैसा मंदिर होगा that are the kind of Nagara architecture. तो जो जो फीचर्स उस वाले मंदिर में होंगे हम देखेंगे कि क्या उनमें से वो फीचर राम मंदिर का जो आर्किटेक्चर है उससे मिलते जुलते हैं कि नहीं मिलते जुलते हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं कि भाई इसमें क्या क्या खास बात है। खास बात यह है नगरा आर्किटेक्चर की, ये कहाँ मिलता है, ये नॉर्दर्न इंडिया में ज़्यादातर पाया जाता है। जितने भी आपके नॉर्दर्न इंडिया है, पूरा नॉर्थ इंडिया है, जितने भी इसे मंदिर मिलेंगे आपको नगरा आर्किटेक्चर के मिलेंगे मैक्सिमम। अगर हम साउथ की बात करें तो साउथ में मिलता है आपको Dravida school of architecture, Dravida school of architecture. और बीच में उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश वाले एरियाज ऐसे हैं जहां पर आपको द्रविड़ा प्लस नगरा दोनों का ही एक कॉम्बिनेशन मिलता है। उसको हम क्या बोलते हैं, हम उसे बोलते हैं Vesara school of architecture, V E S A R A.
जिसमें दोनों के कॉम्बिनेशन हम लोगों को देखने को मिलते हैं। तो हम अगर राम मंदिर की बात करें तो ये जो नगरा स्टाइल है वो कहाँ पर है? नॉर्थ इंडिया में है, अयोध्या में ये बन रहा है, यूपी, तो that is in North India. तो इसका आर्किटेक्चर कैसा होगा? नगरा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर से मिलता जुलता होगा, ठीक है। और अगर हम देखें इसमें क्या है, नगरा स्टाइल के जितने भी आर्किटेक्चर हैं उनकी सबसे खास बात यह है कि वो एक अप्रेज्ड प्लेटफॉर्म पे बने होते हैं, है ना। अगर आपने वो मंदिर इमेजिन किया होगा तो उसको, आ, उसके मंदिर शिखर तक जाने के लिए, उस मंदिर एरिया में जाने के लिए बहुत सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती थी, बहुत तो नहीं लेकिन सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती थी। तो इसका एक सबसे खास बात है कि it is made on the upraised platform. काफ़ी ज़्यादा हाइट पर ये बना होता है। हाइट का बेसिकली सीन यही है कि फ्लड आए तो कोई दिक्कत ना आए मंदिर के, जो भी अब देवता हम लोगों ने वहाँ पर प्लेस किए हुए हैं, तो कोई भी अगर ऐसी चीज़ें होती हैं तो उनसे वो बचे रहे। तो that is a kind of upraised platform की भी जो भगवान का दर्जा है वो हम सबसे ऊपर है, तो वो उनको थोड़ा सा, थोड़ा सा हम लोग हाइट पर प्लेस करते हैं। तो एक ये खास बात है नगरा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर की, सबसे पहली अपरेज्ड प्लेटफॉर्म, ठीक है। सेकंड अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको मिलेंगे मंडप्स, मंडप मिलेंगे। अगर आपने जैसे ही आपने एंटर किया है, सीढ़ियों के द्वारा एंटर किया है, तो आपको एक प्रेयर हॉल सा नजर आता है। प्रेयर हॉल होता है, उसके आगे जो है देवता की मूर्ति लगी होती है जिसका वो मंदिर होता है, ठीक है। तो वो जो एरिया है जहाँ पर कई सारे पिलर्स लगे हुए हैं, तो that area is called the mandap, ठीक है। उसमें क्या होता है, मेनली वो प्रेयर हॉल होता है। अगर कोई, अगर कोई बहुत बड़ा मंदिर है तो उस प्रेयर हॉल में कई सारी दुकानें भी आ जाती हैं, है ना। तो वो एक बेसिकली इकोनॉमिक बेनिफिट के लिए भी उसको लगाया जाता है। तो इसमें क्या ध्यान रखना है आपको, मंडप्स होते हैं और साथ में आपको ध्यान रखना है कि इसमें कई सारे शिखर होते हैं। अगर आप इस तरीके से देखो तो ये कि सबसे बड़ा शिखर है, उसके साथ छोटे-छोटे कई और शिखर हैं, है ना। ये नगरा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर है। तो जो सबसे बड़ा शिखर है उस शिखर के अंदर ही क्या होता है, इट इज दी गर्भगृह। गर्भगृह होता है जहां पर जो सबसे मेन देवता है जिसका वो मंदिर है उसकी मूर्ति प्लेस की जाती है, ठीक है। तो गर्भगृह कहाँ होगा, सबसे बड़े टावर के अंदर होगा। कई सारे और शिखर भी आपको देखने को मिल सकते हैं, कई सारे टावर भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन छोटे-छोटे होंगे as compare to the main शिखर, ठीक है। तो शिखर देखने को मिलते हैं आपको, आपको ये मंडप देखने को मिलते हैं, ये सारे के सारे देखो यहाँ पर पिलर्स लगे हुए हैं, प्रेयर हॉल है, है ना, और अप्रेज्ड प्लेटफॉर्म है। तो इस तरीके से आपने तीन फीचर्स इसके याद कर लेने हैं, ओके। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये कहता है कि इसके कोई भी बड़े-बड़े गेटवेज नहीं होते। अगर हम साउथ में बा-, साउथ की बात करें जहाँ पर, अ, कई बड़े-बड़े टेम्पल्स देखे जाते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, एंटर करने से पहले बड़े-बड़े ये गेट्स लगे होते हैं। इस गेट से एंटर करके आप जो है काफ़ी एक मंदिर, जो एक, अ, मंदिर वाला एरिया है वहाँ पर आप पहुँचते हो, है ना। तो कई सारे बड़े-बड़े गेट्स लगे होते हैं चारों दिशाओं में यहाँ पर, साउथ की अगर हम बात करें तो, है ना। लेकिन, अ, नगरा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर में ऐसा नहीं होता। यहाँ पर सिंपल एक मंदिर होता है, अप्रेज्ड प्लेटफॉर्म पे होता है, मंडप आता है, गर्भगृह आता है अंडर द शिखर, और अल्टीमेटली सिंपल यहाँ पर कोई भी बाउंड्री वॉल्स या गेटवेज नहीं होते इलेबोरेटली।
थोड़े बहुत होते हैं, प्रदक्षिणा पथ भी होता है, छोटा होता है, लेकिन वो जितना साउथ में बड़ा प्रदक्षिणा पथ होता है उतना नॉर्थ में नहीं होता, तो आपको ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आपका there is no water tank. देखो जितना भी, जितने भी हमारे मंदिर हैं, जितने भी टेम्पल्स हैं हमारे, चाहे साउथ है चाहे नॉर्थ है, चाहे वो मस्जिद ही क्यों ना हो, यहाँ पर वाटर टैंक का बड़ा एक ट्रेंड है, क्योंकि ये माना जाता है ना कि जैसे अगर आप मंदिर में जा रहे हो तो फिर गंदे पाँव ना लेके जाओ, गंदे हाथ नहीं लेकर जाओ, तो फिर अल्टीमेटली वहाँ पर वाटर टैंक की उपस्थिति होती है। कुछ तो ये आपका सैनिटेशन बेसिस की वजह से होता है, कुछ आपका ये एस्थेटिक बेसिस की वजह से भी होता है कि वही सुंदर लगता है पूरा तालाब अगर मंदिर में बना हुआ है तो। तो वाटर टैंक नगरा स्टाइल वाले में नहीं होता है, क्योंकि इसमें बहुत बड़े-बड़े मंदिर नहीं होते हैं। जो बड़े-बड़े मंदिर होते हैं वो आपको साउथ में देखने को मिलेंगे, और वाटर टैंक भी आपको सदरन जो मंदिर है उनमें देखने को मिलेंगे, आपको मस्जिद में देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो नगरा वाले में कोई भी वाटर टैंक नहीं होता है, क्योंकि छोटे-छोटे मंदिर बने होते हैं यहाँ पर, ठीक है। और जो मेन देवता है, जो मेन हमारा गॉड है, जिसके भी नाम पर वो टेंपल हम लोगों ने बनाया है, उसकी मूर्ति कहाँ होगी? उसकी मूर्ति होगी गर्भगृह में। गर्भगृह जो कौन से शिखर के अंडर है, जो सबसे बड़ा टॉलेस्ट शिखर है उसके अंडर वो सिचुएटेड होती है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि किस तरीके से नगरा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर के क्या-क्या फीचर्स हैं, ठीक है। अगर हम फीचर्स देखें, बेसिक फॉर्म क्या है, गर्भगृह होता है हमने देख लिया, जहाँ पर देवता की मूर्ति एस्टैब्लिश होती है। मंडप है जहाँ पर कोई प्रेयर हॉल है या फिर दुकानें वगैरह लगती हैं अगर बड़ा मंदिर है तो। शिखरा है, शिखर है कई सारे हैं, जसोड़ा शिखर है उसके अंदर ही गर्भगृह है, ये इंपॉर्टेंट है। और जो वाहना, वाहना बेसिकली जो भी कोई पर्टिकुलर देवता है उसका एक पर्टिकुलर वाहन होता है, है ना। तो हमें ये पता है जैसे दुर्गा माँ का शेर है, है ना, तो ऐसे कई सारे हमारे देवी देवता जिनका वाहन है, तो उनके उस वाहन के रिगार्डिंग कुछ ना कुछ उस शिखर पर ये लोग डेकोरेशन ज़रूर करते हैं, है ना। अगर ये बहुत बड़ा शिखर है इस तरीके से, तो इस शिखर के ऊपर क्या है, कुछ ना कुछ एक जो वाहन है किसी भी देवी देवता का, वो सिचुएटेड करने की कोशिश करते हैं ये लोग, है ना, इस तरीके से। अगर हम नगर की बात करें तो नगरा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर ऐसे होता है, इस तरीके से है, और ये अल्टीमेटली ऊपर ये पोर्टिको टाइप सा है। द्रविड़ा वाले में काफ़ी मतलब आप कह लो कि धीरे धीरे करके जो ब्रेथ है वो थोड़ी थोड़ी कम होती चली जा रही है, और जो विसारा स्कूल है वो दोनों का ही कॉम्बिनेशन है, ठीक है। तो ये कुछ फीचर्स हैं जिसके अकॉर्डिंग आप नगरा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर को डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। याद रहेगा, अगर नहीं भी याद रहे तो सिंपल वो सीरियल वाला मंदिर आपने इमेजिन करना है और अल्टीमेटली जो भी चीज़ें वहाँ पर होती हैं आपने उसको नगरा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर में फिट कर देना है। तो आपको ये पता है कोई छोटे मंदिर होते हैं तो वाटर टैंक नहीं होता, कोई बड़े बड़े बाउंड्री वॉल्स या गेटवेज नहीं होते, ठीक है, और इसमें प्रदक्षिणा पथ अगर होता भी है तो बहुत छोटा होता है, मंडप्स होते हैं, शिखर होते हैं, गर्भगृह होता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको इसके रिगार्डिंग ध्यान रखनी है, क्योंकि अभी रिसेंटली राम मंदिर का जो आर्किटेक्चर है वो डिसाइड किया गया है कि इसको हम किस तरीके से बनाएंगे। ठीक है, तो उसका भी आपने एक बार फोटो देख लेना राम मंदिर का, ताकि आपको थोड़ा सा क्लैरिटी बन जाए कि किस तरीके से राम मंदिर बनेगा। ठीक बात है, तो आपको नगरा स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर के लिए इतनी ही चीज़ें पता होनी चाहिए थी। ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री जन धन योजना। आर्ट एंड कल्चर से सीधा अपना इकोनॉमी के टॉपिक पर। प्रधानमंत्री जन धन योजना है, नाम से ही क्लियर है यार ये तो, जन धन, जितने भी लोग हैं आपके कंट्री में उनका financial inclusion is the objective. Financial inclusion का मतलब होता है फाइनेंशियल इंक्लूजन मतलब चाहे कोई पर्सन रिच है, चाहे कोई पर्सन पुअर है, चाहे कोई फीमेल है, चाहे कोई मेल है, अगर उसके पास बैंक अकाउंट नहीं है तो जितने भी बेनिफिट सरकार देती है किसी भी पर्सन को in the form of cash in the bank accounts, है ना, in the form of any insurance, तो वो उसको नहीं मिल पाएंगे। तो अल्टीमेटली हर एक पर्सन का कम से कम एक बैंक अकाउंट तो ज़रूर होना चाहिए। उसमें पैसे हैं नहीं है फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन कम से कम जो भी, जैसे अभी रिसेंटली कोरोना के टाइम पर सरकार ने सभी लोगों के खातों में, जो गरीब परिवार के खाते लोग थे उनके खातों में पाँच सौ रुपये डाले थे, है ना। तो अगर किसी के पास बैंक अकाउंट ही नहीं होगा तो फिर अल्टीमेटली वो पैसे कहाँ पर आएंगे। अब सरकार हर घर जाके तो पाँच सौ रुपये नहीं पकड़ा सकती कैश को, क्योंकि ये तो मतलब फीज फिजिबल ही नहीं है यार ये चीज़ तो। ठीक है, तो कम से कम एक पर्सन का बैंक अकाउंट तो होना चाहिए। उस बैंक अकाउंट के थ्रू सारे के सारे उसकी बैंक के बेनिफिट्स, सारे इंश्योरेंस के बेनिफिट्स या फिर और अदर इंटरमीडिएरीज के बेनिफिट्स भी उसको प्राप्त हो सके। ठीक है, तो that is the definition of financial inclusion, जहां पर एक पर्सन का इंक्लूजन है on the basis of its finances, कि भाई वो बैंक अकाउंट उसके पास है। ठीक बात है, और वो ऑपरेट भी कर सकता है उस चीज़ को। ठीक है, तो ये प्रधानमंत्री जनधन योजना को छः साल हो गए हैं ऑफ इट्स सक्सेसफुल इम्प्लीमेंटेशन। इतना माना जाता है कि जब 2014 में ये स्कीम लॉन्च की गई थी, 2015 में आई थिंक लॉन्च की गई थी, एक बार ईयर चेक कर लेना। तो जब भी ये लॉन्च किया गया था उसके बाद से लेकर अब तक इस योजना के अंतर्गत बहुत सारे बैंक अकाउंट्स को ओपन किया गया है। तो that is considered to be successful scheme कि जो भी ऑब्जेक्टिव हम लोगों ने सोचे थे वो हम लोगों ने सारे के सारे अचीव कर लिए, तो that is a good thing. ठीक है, तो इसको छः साल हो गए हैं इसके सक्सेसफुल इम्प्लीमेंटेशन को। हम देखते हैं कि भाई इसकी क्या आ, क्या आप कह लो कि आ, इसके बेनिफिट्स क्या पहुंचे, इसका क्या रिजल्ट निकला। रिजल्ट ये निकला है कि जितने भी आपके रूरल एरियाज में लोग रहते थे, अब उनमें अराउंड 64% लोगों के पास अपने बैंक अकाउंट्स हैं।
ठीक है, रूरल एरियाज में पहले बैंक अकाउंट्स नहीं होते थे, बैंक ही नहीं होते थे, अकाउंट का क्या करेंगे, तो पोस्ट ऑफिस के थ्रू ही सारी चीज़ें चलती रहती थी। अब क्या है, जितने बैंक्स भी आए हैं तो उसके हिसाब से जितने भी पीपल रूरल एरियाज में रहते हैं उनका जो अकाउंट है वो 64% है। और अगर विमेन की बात करें तो विमेन का 55.2%, मतलब पूरी इंडिया की जो विमेन है उनका 55% of women have their accounts, have their bank accounts. That is also a good thing, क्योंकि एक तरीके से ये आप कह लो कि जेंडर न्यूट्रलिटी को भी प्रमोट कर रहा है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि भाई इसके अंदर अभी तक अराउंड 41 करोड़ बैंक अकाउंट्स खोले जा चुके हैं। इसका मतलब इससे पहले इंडिया में इतने लोगों के पास बैंक अकाउंट्स नहीं थे, उनको ये नहीं पता था कि भाई बैंक में किस तरीके से काम करवाते हैं, किस तरीके से पैसे को ट्रांसफ़र करते हैं, है ना। तो ये लिमिटेशन थी पहले हमारी, लेकिन अब क्योंकि जनधन योजना शुरुआत कर चुकी थी सरकार, तो इस वजह से अब लोगों को बैंक अकाउंट्स खुलवाने, खुलवाए गए हैं उनके बैंक अकाउंट्स, और अल्टीमेटली उनको सिखाया गया है, उनको अवेयर भी करवाया गया है कि आपको किस तरीके से इसका यूज़ करना है और किस तरीके से आपको पैसे ट्रांसफ़र करने हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें आपने ध्यान रखनी है कि भाई क्या इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव था। अगर हम इसके स्कीम के बारे में बात करें तो that was announced on fifteenth of August 2014, यहीं पर आंसर मिल गया हमें हमारा। तो ये तब लॉन्च किया गया था as the national mission for the financial inclusion. ठीक है, वही हमने जो बात करी what is the definition of financial inclusion, वो उसी के अंडर आ गई। तो जितना भी आपका फाइनेंशियल सर्विसेज, चाहे वो बैंकिंग अकाउंट हो, चाहे वो सेविंग अकाउंट हो, चाहे आपका रेमिटेंसेज हो, रेमिटेंसेज मतलब अगर आपका कोई रिलेटिव या तो फॉरेन कंट्री में गया हुआ है या फिर किसी और स्टेट में गया हुआ है, अगर उसने आपको पैसे भिजवाने हैं तो वो कैसे भिजवाएगा? कैश के थ्रू तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो आपको बैंक अकाउंट में वो पहुंचाएगा। तो इस वजह से क्या है, रेमिटेंसेज वाली सर्विसेज भी लोग ले पाएंगे। क्रेडिट मतलब लोन, अगर आपके पास बैंक अकाउंट है जिसमें आप रोज़ाना या फिर हर महीने में कुछ ट्रांसफ़र करते हो, आपके बैंक अकाउंट में कुछ पैसे आते रहते हैं, तो उसके हिसाब से आपको लोन मिल जाता है। तो अगर आपने कोई बिजनेस शुरू करना है, कोई भी छोटा मोटा बिजनेस, कोई दुकान खोलनी है, कोई और चीज़ करनी है, तो उसके लिए आपको लोन मिल जाता है। अगर अगर बैंक अकाउंट ही नहीं होता तो लोन कहाँ से मिलता? तो लोन ले सकते हैं अब लोग। इंश्योरेंस, पहले इंश्योरेंस नहीं होता था, अगर अकाउंट नहीं होता था तो अब इंश्योरेंस भी ले सकते हैं। पेंशन, तो ये सब जो चीज़ें हैं अब लोगों के अफोर्डेबिलिटी के अंदर आ चुकी हैं। लोगों को ये अवेयरनेस है कि भाई बैंक अकाउंट नाम की भी कोई चीज़ होती है जिसको इस तरीके से ऑपरेट किया जाता है, इस तरीके से पैसे को ट्रांसफ़र किया जाता है, है ना। तो आपको ध्यान रखना है कि ये स्कीम बेसिकली क्या कहती थी। इस स्कीम का जो बेसिक मकसद है वो क्या था? Financial inclusion of all the people who were unbanked before. चाहे वो इंश्योरेंस की सुविधा हो, चाहे वो रेमिटेंसेस की सुविधा हो, चाहे पेंशन की हो, चाहे लोन की हो, किसी भी चीज़ की हो, ultimately they can now take that benefits.
ठीक है, चलो ऑब्जेक्टिव्स वही थे, to lower cost and the widen the reach, हर लोगों के पास बैंक अकाउंट खोले जाए। टेनेट्स है इसके बैंकिंग दी अनबैंक्ड, जिनके पास पहले अकाउंट नहीं थे उनके बैंक अकाउंट्स खोले जाए। सिक्योरिंग दी अनसिक्योर्ड, जिनके पास पहले इंश्योरेंस नहीं थी अब बैंक अकाउंट्स के थ्रू उनकी इंश्योरेंस पॉलिसीज भी शुरुआत करवाई जाए। Unfunded the, uh, funding the unfunded, जिन लोगों को पैसा चाहिए था in the form of loan, अब वो इस स्कीम के थ्रू वो उसको ग्रैब कर सकते हैं। तो these are the कुछ बेनिफिट्स ऑफ प्रधानमंत्री जनधन योजना। और इसमें आपको ध्यान रखना है इसमें जो अकाउंट खुलेगा that account can be the zero balance account, क्योंकि अगर आपने बैंक अकाउंट खोलने के लिए ही किसी पर्सन से हजार रुपए ले लिए तो फिर वो एक तरीके की लिमिटेशन है, लोग अपना फिर अकाउंट नहीं खुलवाते। तो अकाउंट खुलवाने के लिए जो अवेयरनेस है, जो एक मोटिवेशन है लोगों में, वो कैसे आएगी अगर आप उनका जीरो बैलेंस अकाउंट खोलोगे, है ना, कि मतलब उनको बैंक अकाउंट खुलवाने के लिए कोई पैसे नहीं देने पड़े और अल्टीमेट जो ट्रांसफर कर सकते हैं वो तो कर ही सकते हैं। तो जीरो बैलेंस अकाउंट खोले जाते हैं पीएम जनधन योजना में। कोई भी मिनिमम बैलेंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती, no requirement of minimum balance. जैसे अभी क्या है, जितनी भी किसी बैंक की ब्रांचेस हैं, अगर वो ब्रांच रूरल एरिया में है तो कम से कम हज़ार रुपीज़ आपके अकाउंट में रखने पड़ते हैं। अगर आप किसी शहरी जगह पर बैंक है आपका तो उसमें आपको तीन या पाँच हज़ार रखने पड़ते हैं, depending upon the bank to bank. तो कुछ ना कुछ बैलेंस आपको रखना पड़ता है आपके अकाउंट में, बैंक अकाउंट में। लेकिन अगर आपके पास जनधन योजना वाला अकाउंट है तो फिर आपको कोई भी, अ, जो है, अ, बैलेंस रखने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से एक तरीके की ये मोटिवेशन भी है, जितने पैसे आपके अकाउंट में हैं उतने आप खर्च कर सकते हो, कोई आपको रोक नहीं रहा है कि भाई इतने पैसे तो कम से कम होने ही चाहिए थे इसलिए आप इसको यूज़ नहीं कर सकते, तो वो चीज़ नहीं है इसमें। That is again the motivation. ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं प्रधानमंत्री जनधन योजना की। अभी रिसेंटली इसमें कुछ नए चेंजेस किए गए हैं, P M J D Y से P M J D two point O ये लॉन्च की गई है। तो कुछ नए फीचर्स इसमें, अ, जो है एग्जिस्टेंस में आए हैं, जिनमें से एक है आपका, पहले क्या था कि हर एक जो घर है, हर एक जो फैमिली है, उसके पास कम से कम एक बैंक अकाउंट होना चाहिए। ठीक बात है। अब क्या है, सिर्फ हम फैमिली पर फोकस नहीं कर रहे हैं, हम लोग हर हाउस, हम हर, हर एक इंडिविजुअल पर फोकस कर रहे हैं कि अगर उस हाउस में पांच लोग रहते हैं तो उसका सिर्फ एक बैंक अकाउंट नहीं, उन पांचों पर्सन्स का पांच बैंक अकाउंट्स होने चाहिए। ठीक है, ताकि अगर कोई बच्चा है तो उसको स्कॉलरशिप वगैरह जो आती है वो उसके अकाउंट में आ सके, है ना। तो ये सब चीज़ें जो है, एक, एक घर का अकाउंट नहीं, हर एक इंडिविजुअल का अकाउंट इंश्योर करना इस स्कीम के अंडर लाया गया है। ठीक है, सेकंड है इसका रुपे कार्ड इंश्योरेंस। जब आप ये इस पीएम जनधन योजना अकॉर्डिंग आप अकाउंट खुलवाते थे तो फिर अल्टीमेटली आपको कार्ड मिलता था, that was the RuPay card, जो आप डेबिट कार्ड की तरह यूज़ कर सकते थे, पैसे निकालने के लिए यूज़ कर सकते हो, है ना, शॉपिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हो। तो फिर वो जो रुपे कार्ड था उसके साथ कुछ इंश्योरेंस भी मिला था, इंश्योरेंस था उसका एक्सीडेंटल इंश्योरेंस।
एक्सीडेंटल इंश्योरेंस का मतलब है अगर मान लो कोई भी accidental insurance cover on the RuPay card, पहले ये मिलता था आपको एक लाख रुपए, लेकिन अब ये कितना हो गया है, it has been increase to two lakhs. कब से? From the twenty eight of August twenty eighteen. ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि जो इंश्योरेंस कवर है, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर है विद द रुपे कार्ड, अब वो एक लाख से बढ़ाकर दो लाख कर दिया गया है। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है। दूसरा है enhancement in the overdraft facilities. Overdraft facilities का मतलब होता है कि अभी मान लो आपके अकाउंट में कोई पैसे नहीं है, लेकिन आपको बहुत सख्त ज़रूरत है कि भाई मुझे अभी पैसे चाहिए हैं क्योंकि अर्जेंट रिक्वायरमेंट है, तो आप क्या आप क्या करोगे, बैंक में आप ओवरड्राफ्ट के लिए अप्लाई करोगे कि भाई मेरे अकाउंट में पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर दो, जब मेरे अकाउंट में पैसे मैं डालूंगा तो फिर अल्टीमेटली आप वहाँ से कट करते रहना और उसको दोबारा से आप अपने लिए रिकवर कर लेना। ठीक है, तो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी पहले क्या थी, पाँच हज़ार रुपये की मिलती थी। अगर आपको बहुत अर्जेंट चीज़ चाहिए है तो फिर आपको पाँच हज़ार रुपये बैंक अकाउंट दे देता था, लेकिन अब इसकी जो लिमिट है वो बढ़ा दी गई है from five thousand to ten thousand. मतलब अब आप बैंक से कम से कम, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार तक का जो ओवरड्राफ्ट है वो ले सकते हो अगर आपको, अगर आप बहुत किसी अर्जेंट सिचुएशन में फंसे हुए हो और आपको पैसे की आवश्यकता है, तो फिर अल्टीमेटली आप ओवरड्राफ्ट ले सकते हो। और जो दो हज़ार रुपये होंगे, टू थाउजेंड रुपीज़ तो आपको विदाउट एनी कंडीशन मिल जाएंगे, आपको बताना नहीं पड़ेगा कि मुझे पैसे क्यों चाहिए हैं। लेकिन अगर आपको दो हज़ार ज़्यादा रुपीज़ चाहिए हैं, चाहे चार या पाँच या छः या सात, तो फिर आपको कुछ ना कुछ बताना पड़ेगा कि आपको ये पैसे क्यों चाहिए हैं और आप इनको कब तक लौटाओगे। ठीक है, तो वो चीज़ थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। टू थाउजेंड तक की विदाउट एनी कंडीशन और उसके बाद कुछ कंडीशंस के साथ में आपको लोन दिया जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। Focus shift from every household to every individual. RuPay card का इंश्योरेंस बढ़ा दिया गया है from one lakh rupees to two lakh rupees, और जो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है उसको बढ़ा दिया गया है from five thousand to the ten thousand. ठीक बात है, रहेगा याद, इंपॉर्टेंट है सारी चीज़ें कि बेसिकली जनधन योजना थी क्या, ये क्यों चलाई गई थी, कब चलाई गई थी और इसमें कौन से नए नए फीचर्स को हम लोगों ने इंक्लूड किया है, तो वो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, चलो नेक्स्ट है अपना नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013। अभी ये न्यूज़ में इसलिए था अगस्त वाले महीने में क्योंकि अभी रिसेंटली जितने भी डिसेबल्ड पर्सन हैं, जितने भी डिसेबल्ड पर्सन हैं जो एलिजिबल हैं, जिनको इस एक्ट के अंदर थोड़ा सा सब्सिडाइज रेट पर फूड मिल सके, उन सबको इंक्लूड करने के लिए department of food and public distribution ने नोटिस इशू किया है हर एक स्टेट और हर एक यूटी को कि जितने भी आपके स्टेट या यूटी में डिसेबल्ड पर्सन्स रहते हैं उसको आप लोगों को एनएफएसए के अंडर बहुत सस्ते दामों पर फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करवाने हैं। ठीक है, तो ये इसलिए तो वो न्यूज़ में था कि disabled persons are now also included into the list of the NFSA beneficiaries. लेकिन बेसिकली ये एक्ट है क्या, इस एक्ट के अंडर कौन कौन से तबके के लोगों को सब्सिडाइज रेट पर फूड दिया जाता है, कितने रुपीज़ पर फूड दिया जाता है, तो वो सब चीज़ें हमें पढ़नी है। ठीक है, अगर हम देखें कि इस एक्ट के अंदर क्या है, this the act is the act says that right to food. Right to food का मतलब है कि भाई आपके, आपका ये ह्यूमन राइट है कि आपकी सरकार कम से कम आपको खाना तो प्रोवाइड करे, क्योंकि खाना, सैनिटेशन, वाटर, ये सब आपकी बेसिक नीड्स हैं और उनको पूरे करने की जो जिम्मेदारी है that is also on the government. ठीक है, तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि उनके देश में जितने भी लोग खाना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं उनके लिए वो कुछ ना कुछ प्रोविजंस रखे कि उनको बहुत सस्ते दामों पर वो फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करे। तो ये इसका ऑब्जेक्टिव है राइट टू फूड, ताकि लोग अपनी जो लाइफ है विद डिग्निटी जी सके, क्योंकि जब तक पर्सन खाना नहीं खाता है तब तक उसमें एनर्जी नहीं आती है, एनर्जी नहीं आएगी तो काम करने की जो एफिशिएंसी वो भी नहीं बढ़ पाएगी। जब एफिशिएंसी ही नहीं है आपके अंदर काम करने की तो फिर आपको कोई जॉब देगा क्यों, है ना, आपको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलेंगी फिर। इसका मतलब अगर आपको कहीं जाकर एम्प्लॉयमेंट सीख करनी है, एम्प्लॉयमेंट करनी है, जॉब करनी है, तो फिर अल्टीमेटली आपके अंदर एफिशिएंसी होनी चाहिए। एफिशिएंसी कैसे आएगी? With the nutrition. Nutrition कैसे आएगा? खाने से। खाना कहाँ से आएगा? अगर आप अफोर्ड तो कर नहीं सकते, अब खाना आएगा सरकार की तरफ से। ठीक बात है। तो हम देखते हैं कि क्या प्रोविजंस हैं कि भाई कैसे ये किसी भी हाउस होल्ड को खाना प्रोवाइड करते हैं। तो अगर हम एनएफएसए की बात करें तो एनएफएसए में ध्यान रखना है आपने, there are two kind of households. पहला हाउस होल्ड है आपका प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स और दूसरे हैं आपके अंत्योदय हाउस होल्ड्स। अंत्योदय हाउस होल्ड्स जो प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स हैं, ये जितने भी है ना प्रायोरिटी हाउस होल्ड हो गए चाहे अंत्योदय हाउस होल्ड्स हो गए, they are basically recognised by the state governments. जो भी जिस स्टेट की गवर्नमेंट है वो ये बताएगी कि भाई मेरे स्टेट में इतने लोग गरीब हैं और इतने लोग गरीब से भी गरीब हैं। ठीक है, तो ये जो प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स हैं ये बेसिकली पुअर पीपल हैं जो अपना खाना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। लेकिन ये जो अंत्योदय पीपल हैं, अंत्योदय हाउस होल्ड्स हैं, they are the poorest of the poor, they are the poorest of the poor कि भाई अब इनकी न्यूट्रिशनल लेवल इतना ज़्यादा डाउन हो चुका है कि इनको अगर दोबारा आपको मेन स्ट्रीम में लेकर आना है तो फिर उनको बहुत बड़े पैमाने पर आपको न्यूट्रिशन लेवल प्रोवाइड करवाना पड़ेगा, अदरवाइज ये they will not become the part of mainstream. ठीक है, तो आपने ध्यान रखना है एनएफएसए के under there are two kind of households, priority households, दूसरे हैं आपके अंत्योदय हाउस होल्ड्स, दोनों ही पुअर हैं बट अंत्योदय आपकी पुअरेस्ट ऑफ द पुअर है। इनकी जो रिकॉग्निशन है वो कौन करता है? That is done by the state governments. Paper में कभी स्टेटमेंट ऐसे आ जाती है कि the recognition of the beneficiaries is done by the central government, है ना, तो आपने ध्यान रखना है स्टेट गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं है।
ठीक बात है, चलो अगर हम बात करें कि किस तरीके से फूड दिया जाता है इनको, तो हम देखते हैं कि एनएफएसए एक्ट के अंदर अभी जो 50% ऑफ अर्बन पॉपुलेशन है वो इंक्लूडेड है। मतलब पूरे इंडिया में जितनी अर्बन पॉपुलेशन है उसके 50% लोग ऐसे हैं जो अपना खाना अफोर्ड नहीं कर सकते। That is a kind of very rigorous situation. और 75% रूरल पॉपुलेशन ऐसी है जो अपना खाना अफोर्ड नहीं कर सकती। इसका मतलब इंडिया में चाहे अर्बन एरिया हो चाहे रूरल एरिया हो, सभी जगहों पर जो खाने की चिंता है वो बहुत ज़्यादा है। लोग अपना खाना भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो that is a very kind of, uh, bad situation in India. ठीक है, तो आपने ध्यान रखना है। अगर हम देखें कि भाई इनको खाना किस तरीके से मिलता है, जो भी आपके प्रायोरिटी हाउस होल्ड हैं उनको मिलता है 5 KG पर पर्सन पर मंथ, 5 केजी पर पर्सन पर मंथ। मतलब एक मंथ में एक, एक पर्सन के हिसाब से अगर एक फैमिली में 5 लोग रहते हैं तो उसको एक पर्सन को कम से कम हर महीने 5 केजी का जो फूड ग्रेन है वो दिया जाएगा। ठीक है, और जो आपके अंत्योदय हाउस होल्ड्स हैं, अंत्योदय हाउस होल्ड में टोटल जो आपके पूरे घर के लिए मिलता है आपको 35 केजी पर मंथ, 35 केजी पर मंथ। यहाँ पर पर मंथ है, पर हाउस होल्ड, ये हर एक घर को मिलता है। जो प्रायोरिटी वाले हैं उसमें पर इंडिविजुअल को मिलता है। ध्यान रखना कि भाई अगर यहाँ पर 5 लोग होंगे तो 5 केजी हर एक को मिलेगा, 25 केजी हो गया। लेकिन जो अंत्योदय हाउस होल्ड है, चाहे उसमें 7 लोग रहते हो, चाहे 10 लोग रहते हो, चाहे कितने लोग रहते हो, उनको पूरे महीने के लिए 35 केजी जो है पर मंथ मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, अब ये जो पा-, 5 केजी पर पर्सन पर मंथ ये फूड ग्रेन हम दे रहे हैं, ये किस बेसिस पर हम दे रहे हैं, कितना रेट रहेगा इनका। ठीक है, तो अगर 5 केजी आपको देना है, अगर आपको उसमें राइस खरीदने हैं, वीट खरीदना है, या फिर आपको कोर्स ग्रेन खरीदने हैं, चाहे राइस है चाहे वीट है चाहे कोर्स ग्रेन है, राइस आपको मिलता है 3 रुपीज़ पर केजी। ठीक है, वीट आपको मिलता है 2 रुपीज़ पर केजी। और जो कोर्स ग्रेन है, कोर्स ग्रेन बेसिकली क्या होते हैं, मिलेट्स होते हैं। मिलेट्स बोले तो, अ, जवार, बाजरा, रागी, ये सारे आपके आते हैं कोर्स ग्रेन्स में। ये आपको मिलते हैं 1 रुपीज़ पर केजी, रुपीज़ 1 पर केजी। ठीक है, तो ये 5 केजी पर पर्सन पर मंथ है। या तो आप इसके पूरे राइस ले सकते हैं, या वीट ले सकते हैं, या कोर्स ग्रेन ले सकते हैं, that depends upon your requirement. ठीक है, तो लेकिन आपको 5 केजी फूड ग्रेन मिलेगा ही मिलेगा, चाहे 3 केजी राइस ले लो, 2 केजी वीट ले लो और कोर्स ग्रेन बिल्कुल ही मत लो, तो that depends आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और ये जो है अंत्योदय हाउस होल्ड, इनको भी इन्हीं रेट्स पर मिलता है, लेकिन इनको पर हाउस होल्ड 35 केजी जो है खाना मिलता है। ये आपको इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना है कि भाई किस तरीके से खाना प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि यार इंडिया में बेसिकली ना जो, अ, फूड रिक्वायरमेंट्स हैं, जो स्टेपल डाइट है, that is the rice.
अगर हम पूरे इंडिया की बात करें, सिर्फ नॉर्थ इंडिया की, साउथ इंडिया की नहीं, तो राइस जो है सबसे पहली स्टेपल डाइट है पूरे इंडिया की, उसके बाद वीट आता है। तो इसका मतलब जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है राइस और वीट की, एक तो ये बहुत ज़्यादा है, इसीलिए इनको इस फूड ग्रेन, इसीलिए इनको एन एफ एस एक्ट में इंक्लूड किया गया है। साथ में इंडिया में बहुत सारा एरिया ऐसा है जहां पर राइस और वीट की एग्रीकल्चर की जाती है, तभी ये थोड़ा फ़ायदेमंद साबित होता है। इसीलिए प्रोडक्शन अगर ज़्यादा है तो लोगों को डिस्ट्रीब्यूशन करवाने में भी ईजी रहता है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि क्या प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स को काम दिया जाता है इसमें और क्या अंत्योदय हाउस होल्ड्स को फूड ग्रेन प्रोवाइड करवाए जाते हैं। ठीक है, रहेगा याद, सिंपल है ये तो। नेक्स्ट है आपका सब्सिडाइज्ड रेट्स, ये तो हम लोगों ने भी डिस्कस किया ही है। Next identification household by state governments, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट है nutritional support to women and children. जो भी चिल्ड्रन छः महीने से ज़्यादा और चौदह साल से कम है, उन चिल्ड्रन को, साथ में जो प्रेग्नेंट विमेन है या फिर लैक्टेटिंग मदर है, है ना, आफ्टर डिलीवरी, तो उनको भी क्या करना है हमें, इसमें हमें जो न्यूट्रिशन है वो प्रोवाइड करना है। चाहे वो न्यूट्रिशन बच्चों को मिड डे मील स्कीम के थ्रू देना पड़े या फिर जो स्कीम है integrated child development scheme I C D S, इस स्कीम के अंडर देना पड़े। तो ये जो सारा का सारा खाना है जो भी हम इनको न्यूट्रिशनल वैल्यू प्रोवाइड करने के लिए देंगे, that also becomes the part of N F S A. मतलब अगर आप कोई भी स्कीम चला रहे हो जिससे आप बच्चे या प्रेग्नेंट वुमेन या लैक्टेटिंग वुमेन को न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर रहे हो, तो that also comes under the N F S A. जो पैसा एन एफ एस ए को अलॉट किया गया है उसमें से ही कुछ पैसे निकाल के आपको इसके लिए अलॉट करने हैं। ठीक है, तो ये इसका पार्ट है, तो ये भी एक इसकी अच्छी बेनिफिट है। नेक्स्ट है आपका मटर्निटी बेनिफिट, जो आपकी प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना है, है ना, जो रिसेंटली न्यूज़ में भी रही थी क्योंकि उन्होंने वन पॉइंट सेवन फाइव करोड़ बेनिफिशरीज को आ, वो बेनिफिट प्रोवाइड कर दिया है, तो that is why it is in the news. Maternity benefit के अंदर अगर हम बात करें प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, इस योजना के, ये योजना चलाई जाती है ताकि जो फीमेल्स ड्यूरिंग प्रेगनेंसी अपने वेज लॉसेस को फेस करती हैं, मतलब पहले वो काम करती थी लेकिन ड्यू टू प्रेगनेंसी वो काम नहीं कर पा रही है, तो to compensate their wage losses, for the compensation of their wage losses सरकार क्या करती है, उनको छः हज़ार रुपये प्रोवाइड करती है in the three instalments, two thousand, two thousand and two thousand. ठीक है, तो वो भी जो सारा पैसा है वो किस एक्ट के अंदर आता है, एन एफ एस ए एक्ट के अंदर ही आता है। मतलब जो प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना है वो किस एक्ट के अंदर एक स्कीम है, that is that is the scheme under the N F S A act. ऐसे मतलब एक्ट ही बट इस तरीके से बोल देते हैं उसको। ठीक है, तो आपने ये चीज़ ध्यान रखनी है, ये भी इसी का पार्ट है। नेक्स्ट है विमेन एम्पावरमेंट। विमेन एम्पावरमेंट का मतलब है कि जितने भी आपके राशन कार्ड बनेंगे, वो किसके नाम पर बनेंगे? जो भी आपके घर में एल्डेस्ट वुमेन है, जिसकी 18 साल से ज़्यादा एज है, उसके नाम पर आपका राशन कार्ड बनेगा। तो that is a kind of मतलब चैलेंज टू दी पेट्रियार्की कि भाई जितने भी राशन कार्ड होते हैं, हाउस प्रॉपर्टी होती है या फिर लैंड प्रॉपर्टी होती है, वो सारा मेल के नाम पर होती है अगर इंडिया की अगर हम बात करें तो। तो अगर यहाँ पर राशन कार्ड को फीमेल के नाम पर बनाया गया है तो that is a kind of initiative जहाँ पर हम लोग इक्वालिटी की बात करना चाह रहे हैं। ठीक है, तो इसमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका ग्रीवांस रिड्रेसल मैकेनिज्म। अगर आपको कोई भी दिक्कत है कि भाई आपको खाना नहीं मिला है इस एक्ट के अंदर, आपका राशन कार्ड एक्सेप्ट नहीं किया गया है, आपका राशन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं था इसलिए आपको खाना देने से मना कर दिया किसी ने, तो जितने भी आपके इश्यूज हैं, ग्रीवांसेज हैं, वो आपके डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल पर ही सुलझाए जाएंगे। अ, कोशिश ये रहेगी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर सुधर सुधर जाएं, लेकिन अगर नहीं सुधरते हैं तो फिर स्टेट लेवल तक भी आप जा सकते हैं। मतलब आपके आसपास वाले एरिया में ही कुछ अथॉरिटी ऐसी बैठी होगी जो आपके इश्यूज को सुनेगी और अल्टीमेटली उसका निपटारा करेगी। ठीक है, लास्ट है आपका फूड सिक्योरिटी अलाउंस। अगर किसी भी वजह से आपको खाना नहीं मिलता है कि प्रोडक्शन बहुत कम हुई है पूरे देश में, राइस ही नहीं बचे हैं, वीट ही नहीं बचा है, तो फिर उस केस में आपको अगर फूड नहीं प्रोवाइड कर पा रही है सरकार तो आपको क्या देगी वो? वो आपको देगी फूड सिक्योरिटी अलाउंस, मतलब पैसे देगी उसकी बजाय। ठीक है, तो ये कुछ आपके इंपॉर्टेंट टेनेट्स हैं ऑफ द एनएफएसए। ये देखो, ये आपके प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, ये आपके मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन में, पेपर में क्वेश्चन कैसा ही आ जाए, आपको पता लगना चाहिए कि इसके पीछे का जो कंसेप्ट है वो क्या है, है ना। तो आपको ध्यान रखना है कि भाई एनएफएसए क्यों लेकर आया गया था, है ना, क्यों लेकर आया गया था, राइट टू फूड था, और अल्टीमेटली इसके क्या क्या टेनेट्स हैं, कौन कौन से हाउस होल्ड्स हैं, कितने फूड ग्रेन्स उनको प्रोवाइड करवाए जाते हैं, कितने रेट्स पर प्रोवाइड करवाए जाते हैं, और अल्टीमेटली ये कुछ स्कीम्स हैं जो जनरली हम लोग नहीं करते हैं। हम सिंपल यहीं तक रुक जाते हैं कि भाई किनको कितने पैसे पर क्या चीज़ें मिलती हैं, इतना ही हर जगह हम लोग पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर में इतना ही आता है। लेकिन अगर हम पीछे का थोड़ा सा कंसेप्ट देखें, रिसर्च करें, तो ये सब जो स्कीम्स हैं आपकी, चाहे वो मैटरनिटी बेनिफिट की हो, चाहे मिड डे मील स्कीम की हो, they all come under this NFSA act, the right to food that a person should have. ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये Current Affairs पता होना चाहिए था। Current Affairs ये था कि जितने भी डिसेबल्ड पर्सन हैं उन सबको भी एनएफएसए के अंदर इंक्लूड करवाया जाएगा। इसके लिए नोटिस भेजा गया है हर स्टेट और हर यूटी गवर्नमेंट को, तो जल्दी ही वो इम्प्लीमेंट करो, ये कहना है department of food public distribution का। ठीक है, चलो नेक्स्ट है आपका नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम सारे पेपर देते ही हैं, है ना, कोई कंपटीशन हो, चाहे बैंक हो, चाहे SSC हो, चाहे स्टेट सिविल सर्विस हो, चाहे यूपीएससी क्यों ना हो, उन सब के एग्जाम हम लोग देते हैं, तो हमारे लिए जो एजेंसी है वो इंपॉर्टेंट है। और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगस्त के महीने में जो यूनियन कैबिनेट था उसने अप्रूव कर दिया था नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी को बनने के लिए कि भाई हाँ, अब ऐसी कोई एजेंसी होगी जो बेसिकली पेपर कंडक्ट करवाएगी, और वो कैसी होगी, it will be independent body. Independent body होगी, किसी मिनिस्ट्री के अंडर नहीं आएगी, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन इस पर लगेंगे वो खुद ही बनाएगी है ठीक है, तो इसको बेसिकली इंडिपेंडेंट बनाया गया, ऑटोनोमस बनाया गया है। इसका काम ये है जितने भी ग्रुप बी और ग्रुप सी के Jobs हैं, है ना, जैसे हमें पता है कि एग्जाम्स कैसे होते हैं, पहले टीयर वन होता है, फिर टीयर टू होता है, फिर टीयर थ्री होता है, कई कई में तो और टीयर फोर भी होते हैं SSC में खास करके, है ना। तो कुछ सारे tier one, tier two, tier three इस तरीके से पेपर होते हैं। जो नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी है वो क्या करेगी, क्योंकि हर साल पेपर निकलते हैं, SSC को हर साल, चाहे सीजीएल हो चाहे सीएचएसएल हो, स्टेट सिविल सर्विस को भी हर साल पेपर निकालने पड़ते हैं। तो इस तरीके से क्या है, बहुत ज़्यादा ये हेक्टिक हो जाता है गवर्नमेंट के लिए भी। तो जो एनआरए है, एनआरए क्या करेगी, ये एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट लेगी, सीईटी, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, खास करके इसको हम क्या बोलते हैं, this is also known as tier one. जितने भी पेपर SSC लेती है, आईबीपीएस लेती है और आपका रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड, ये जो तीन है SSC, आरआरबी और आईबीपीएस, जितने भी इन ये जो ऑर्गेनाइजेशन है पेपर निकालती हैं, उनका जो टीयर वन होगा वो कौन लेगा, अब एनआरए लेगी, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट। ठीक है, ये जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है इसके स्कोर के आधार पर आपको आरआरबी वाले टीयर टू के लिए बुलाएंगे, आईबीपीएस वाले टीयर टू के लिए बुलाएंगे और या फिर SSC वाले टीयर टू के लिए बुलाएंगे। ठीक है, तो जो प्रीलिम्स है एक तरीके से टीयर वन जो है वो कौन कंडक्ट करवा रहा है, वो एनआरए कंडक्ट करवा रही है। और जो टीयर टू है, टीयर थ्री है, जो स्पेशलाइज्ड एग्जाम्स हैं कि भाई बैंक का पेपर तो बैंक की नॉलेज होनी चाहिए, SSC का सिलेबस अलग है, बैंक का सिलेबस अलग है, तो ये सब जो चीज़ें होंगी वो specialised agency SSC, RRB, IBPS ही करवाएंगे। Tier two is organised by all those agencies, but जो टीयर वन होगा, जो प्रीलिम्स है, that is organised by this National Recruitment Agency. ठीक है, इससे होगा क्या कि भाई जो बर्डन है on the SSC, on the IBPS, on the Railway Recruitment Board, थोड़ा सा ये कम हो जाएगा, है ना, ताकि इनको थोड़ा सा और काम करने के लिए भी टाइम मिले। सिंपल बस ये पेपर करवाते रह जाते हैं और इनकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी है वो बहुत डाउन हो जाती है, है ना। अगर एक साल में आपको छः पेपर करवाने पड़ जाए तो फिर बहुत ज़्यादा हेफाजत मैनर में आप करवाते हो, आ, कभी कट ऑफ में कमी आ जाती है, कभी आ, जो रिक्रूटमेंट है उसमें कमी आ जाती है, तो ऐसा ना हो। तो इसलिए सरकार ने बोला है कि there would be some NRA for the group B and group C services, खास करके SSC, RRB and IBPS वाले। बाद में इसको औरों के लिए भी ओपन कर दिया जाएगा कि भाई यूपीएससी या फिर स्टेट सिविल सर्विसेज के लिए भी इंक्लूड करवा दिया जाए, बट अभी अभी तीन के लिए ही है ये। ठीक है, तो तीन ध्यान रखनी है आपने। चलो, और चेयरमैन कौन है इसका? Chairman of the rank of the secretary of the government of India. मतलब ध्यान रखना है, सिंपल पेपर में अगर आ जाएगी जॉइंट सेक्रेटरी है, सेक्रेटरी है, तो जितना भी चेयरमैन होगा उसका जो रैंक होगा that that will be equal to the secretary to the गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और जो एनआरए है इसमें क्या है, रेलवे के पेपर भी हो रहे हैं, SSC के पेपर भी हो रहे हैं, आपके, अ, आईबीपीएस के पेपर भी हो रहे हैं। तो जितने भी पर्सोनल, जितने भी मेंबर इसके होंगे एनआरए के, उसमें रेलवे के मेंबर्स भी इंक्लूड होंगे, इसमें बैंकिंग के लोग भी इंक्लूड होंगे, इसमें आपके, अ, स्टेट, अ, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के लोग भी होंगे, ताकि एक तरीके से इनको ये, अ, बेनिफिट मिल सके इनके एक्सपीरियंसेस का कि आपने पिछले टाइम में किस तरीके से पेपर करवाए हैं और आप बताओ कि हम इसको और किस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं, ताकि बच्चों को जो है कम से कम हैरेसमेंट फेल, फेस करनी पड़े कि पेपर हो ही नहीं रहे हैं, है ना। तो आपको ध्यान रखना है एनआरए टीयर वन करवाती है ये, हर, हर साल दो बार पेपर लेगी सीईटी, हर साल में दो बार सीईटी होगा और उसके हिसाब से जो आईबीपीएस है, SSC है या आरआरबी है, आप लोगों को टीयर टू के लिए बुलाएंगे। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है ये प्लस टू वाले पेपर भी करवाएगा, आपके ग्रेजुएट लेवल पेपर भी करवाएगा और जो टेंथ लेवल पेपर है वो भी करवाएगा। ठीक है, तो चाहे, अ, जैसे SSC में सीएचएसएल होता है प्लस टू के लिए, सीजीएल है ग्रेजुएशन लेवल के लिए, तो इस तरीके से ये भी जो सीईटी है वो, अ, मेट्रिकुलेशन लेवल का होगा एक, दूसरा सेकेंडरी लेवल का होगा, हायर सेकेंडरी का, और अल्टीमेटली ग्रेजुएट लेवल का। तो जिस भी जॉब के लिए आपको रिक्वायरमेंट है एलिजिबिलिटी वाले, तो उस हिसाब से आपको उस स्कोर के बेसिस पर आपको उस एग्जाम के लिए बुला लिया जाएगा। ठीक बात है कि अगर मान लो आईबीपीएस ने कोई अच्छी पोस्ट निकाली है, एक्स टाइप ऑफ पोस्ट निकाली है जिसमें आपको ग्रेजुएशन कम से कम चाहिए है, तो आपने जो सीईटी दिया था ग्रेजुएशन लेवल का, उसमें जो आपके मार्क्स थे वो इंक्लूड होंगे जब आप उसका टीयर टू देने जाओगे। अगर आपके कट ऑफ से मार्क्स ऊपर हैं तो फिर आपको बुला लिया जाएगा, और अगर नहीं आपके कट ऑफ से मार्क्स ऊपर हैं तो फिर आपकी जो सिलेक्शन है वो सीईटी बेसिस पर ही रुक जाएगी। ठीक बात है, फेयर इनफ। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि SSC, आईबीपीएस, आरआरबी का काम खत्म नहीं हुआ है अभी, उनको खत्म नहीं कर दिया कि आप चले जाओ तो एनआरए आ गई। एनआरए का काम सिर्फ प्रीलिम्स कंडक्ट करवाना है। जो स्पेशलाइज्ड टीयर टू या टीयर थ्री है, they were all organised by this IBPS, RRB and SSC. SSC है ये, एससीसी नहीं है, तो ठीक है, ठीक कर लेना इसको। ठीक है, तो एनआरए बेसिकली क्या है, इसको यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है, कैसे ये काम करेगी, कैसा ये एग्जाम कंडक्ट करवाएगी, कैसे उसके बेसिस पर आपको टीयर टू या टीयर थ्री के लिए बुलाया जाएगा, depending upon your marks, SSC में बुलाया जाएगा या आईबीपीएस में या फिर आपको आरआरबी में। थोड़ा टाइम बाद क्या है, कुछ और ऑर्गेनाइजेशन भी इसको इंक्लूड करवा दिया जाएगा, बट अभी के लिए तीन ही ध्यान रखनी है हम लोगों ने। ठीक है, चलो नेक्स्ट है हमारा national digital health mission, NDHM। देखो नाम से ही क्लियर है, एक ऐसा मिशन है जिसका बेसिक पर्पस, पर्पस है हेल्थ को डिजिटाइज करना।
मतलब जब भी अभी तक जितना भी हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सारा का सारा क्या है, पेपर बेस्ड है। अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाते हो तो जितनी भी आपने मेडिकल हिस्ट्री है आपकी, जो भी आपने टेस्ट करवाए होते हैं, आपको सब लेकर जाने पड़ते हैं। तो कहीं अगर एक कोई कागज़ भी खो गया तो फिर अल्टीमेटली डॉक्टर बोलता है कि भाई ये टेस्ट करवा के दोबारा लेकर आओ, तो परसों ही टेस्ट करवाया था, बस कागज़ गुम हो गया तो इसलिए आपको दोबारा टेस्ट करवाना पड़ रहा है। तो बार बार ऐसी चीज़ें ना करवानी पड़े, इसके लिए सरकार ने सोचा है कि जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है पूरे हेल्थ का, उसको डिजिटाइज क्यों नहीं कर दिया जाए। उसको हम डिजिटलाइज कर देते हैं कि भाई आपको अब जो पेपर है वो अपने पास रखने ही ना पड़े, आपको किसी ऑनलाइन आपने एक आईडी बना ली है, उसमें आपने सब चीज़ें ऐड करते चले गए हो और अल्टीमेटली जब आप डॉक्टर के पास जा रहे हो तो आपने आईडी को क्लिक किया और सारे के सारे जो टेस्ट हैं आपके जितने भी करवाए थे पिछले टाइम में वो डॉक्टर के पास आ गए। तो कितना अच्छा कंसेप्ट है, सारे पेपर भूल भी जाओ तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, इंटरनेट तो हर जगह ही है। ठीक है, तो ये बेसिकली है आपका नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन, जिसमें हम लोग हर एक पर्सन को एक डिजिटल हेल्थ आईडी प्रोवाइड कर रहे हैं। National health ID, digital health ID. अगर कोई भी पर्सन है कि भाई ये कहता है कि मुझे इस मिशन का पार्ट बनना है, that is a voluntary in nature, mandatory नहीं है कि भाई मैं किसी हॉस्पिटल में गया और अल्टीमेटली मेरी एक हेल्थ आईडी बना दी गई और जितने भी मेरे टेस्ट वगैरह होंगे वो सारे अब उस आईडी में इंक्लूड हो जाएंगे, तो मैंडेटरी नहीं है ये। अगर आप चाहते हो कि आपका डेटा उस प्लेटफॉर्म पर जाए तो ही वो करेंगे, अदरवाइज आपकी मर्जी के बिना नहीं करेंगे। इसका मतलब ये डिजिटल हेल्थ मिशन की जो एनरोलमेंट है that is totally voluntary in nature, totally voluntary in nature. ठीक है, अभी रिसेंटली इसको पायलट बेसिस पर जितनी भी यूटीज़ हैं आपकी, चंडीगढ़, दिल्ली, दादरा नगर हवेली, दमन एंड दीव, पुडुचेरी, इनमें इनको फेजेस के तौर पर इम्प्लीमेंट किया गया है। अगर ये सक्सेसफुल हो जाते हैं तो फिर अल्टीमेटली इसको पूरे पैन इंडिया पर इम्प्लीमेंट करवाया जाएगा। ठीक है, तो हम लोग देख लेते हैं कि भाई इसके फीचर्स क्या हैं। फीचर्स इसके ये हैं कि इसके अंदर छः की फीचर्स आपने ध्यान रखने हैं। छः कौन कौन से हैं? एक तो हेल्थ आईडी, हेल्थ आईडी की भाई आपने पूरा अपना रजिस्ट्रेशन कर लिया, आपको एक हेल्थ आईडी मिल गई। उस आईडी को अगर जहाँ पर भी आप इंटरनेट के थ्रू उसको क्लिक करोगे, उसको अंदर साइन इन करोगे, तो फिर अल्टीमेटली सब जो चीज़ें आपने उसके अंदर इंक्लूड करी हैं वो सारे आपके सामने आ जाएंगे। ठीक है, वो आपके आधार कार्ड से अटैच हो सकता है, वो आपकी किसी और आईडी से अटैच हो सकता है, ताकि जब भी आप कोई टेस्ट करवाओ और आधार कार्ड उसके साथ प्रोवाइड करवाओ तो फिर अल्टीमेटली दोबारा वही जो वो जो टेस्ट है आपका उस हेल्थ आईडी में जो है शो होना शुरू हो जाए। ठीक बात है, हेल्थ आईडी देनी है सभी को। डिजी डॉक्टर, जी डॉक्टर का मतलब होता है अगर आप डॉक्टर से सलाह नहीं ले सकते हो फिजिकल जाकर, तो फिर आप उससे ऑनलाइन बात कर लो, है ना, थ्रू द इंटरनेट. तो that is the meaning of digi doctor.
हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री, रजिस्ट्री है बेसिकली हेल्थ फैसिलिटीज़ की। हेल्थ फैसिलिटीज़ जैसे आपका कोई भी हॉस्पिटल है, चाहे कोई भी प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, चाहे कोई स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल है, तो पूरे के पूरे जो हॉस्पिटल्स हैं, चाहे आपका कोई, अ, वो हो, जैसे नर्सरीज होती हैं वो हो, तो फिर अल्टीमेटली जितनी भी ये सारी चीज़ें हैं, प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, चाहे हॉस्पिटल है, चाहे और कोई भी लैब वगैरह है, तो जितनी भी चीज़ें हैं हेल्थ के रिगार्डिंग काम करती हैं, उनकी रजिस्ट्री बनी होगी। अगर आप किसी एरिया में रहते हो, आपको कोई टेस्ट करवाना है, तो आप इंटरनेट पे चेक कर सकते हो कि भाई ये जो टेस्ट है वो अल्टीमेटली कौन-कौन सी लैब करवाती है या कौन-कौन से हॉस्पिटल में आपको एडमिशन मिल सकता है। ठीक है, तो that is a kind of health facility registry. Next आपका personal health records. Personal health records मतलब जितनी भी, जो भी आपने आईडी बनाई हुई है, जितने भी आपने टेस्ट करवाए हैं पिछले टाइम में, जो आपके रिकॉर्ड्स हैं पर्सनल हेल्थ के, वो उसमें इंक्लूड कर दिए जाएंगे, तो आपके वो सेफ रह जाएंगे, ऑनलाइन ही रह जाएंगे। फिफ्थ है ई फार्मेसी। ई फार्मेसी मतलब अगर आपको कोई दवाई चाहिए है, अगर आप दुकान पर जाकर दवाई नहीं लेकर आ पा रहे हो, तो फिर आप इलेक्ट्रॉनिक मेथड से डिलीवरी भी उसकी करवा सकते हो, तो that is E pharmacy. और लास्ट है आपका टेलीमेडिसिन, जहां पर आप डॉक्टर से बात कर सकते हो थ्रू दी फोन और through the internet connection. Tele connection होता है ना, टेली मेडिसिन जैसे होता है, तो मतलब उस तरीके से कि आप अगर नहीं जा सकते हो उनसे बात करने के लिए, तो फिर आप उस मेथड का यूज़ कर सकते हो। और आप जब इस मेथड से उस पर्सन से बात करोगे, डॉक्टर से अगर बात करोगे, तो that doctor that time is known as digi doctor. ठीक है, तो जि-, जो हम लोगों ने यहाँ पर किया था, तो ये छः फीचर्स हैं आपके नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के, कि जहाँ पर आपको एक हेल्थ आईडी प्रोवाइड करवाई जाएगी, जिसमें आपके सारे पर्सनल हेल्थ रिकॉर्ड्स को इंक्लूड करवाया जाएगा, जिसमें आपको एक digi doctor, health facility registry, जो भी लैब है, जो भी हॉस्पिटल है, ये सब की जो इन्फॉर्मेशन है वो उसके अंदर इंक्लूड करवाई जाएगी। और लास्ट में ई फार्मेसी और टेलीमेडिसिन भी इसमें इंपॉर्टेंट है। अभी जो काम चल रहा है ना, वो काम चल रहा है इन चार पर, health ID, digi doctor, health facility registry and personal health records. ये जो दो हैं, ई फार्मेसी और टेलीमेडिसिन, अभी इन पर थोड़ा सा काम नहीं किया गया है। जैसे रिसेंटली अभी, अ, सक्सेसफुल जैसे होता रहेगा वैसे वैसे इन पे भी काम करना शुरू कर देंगे। अभी सिर्फ चार पे ही काम चल रहा है। ठीक है, अब इन सबको इम्प्लीमेंट किसने करना है कि हेल्थ आईडी कौन बनाएगा? किसी अगर पर्सन ने अपनी हेल्थ आईडी बनाई है, उसके अंदर उसने अपना डेटा इंक्लूड किया है, तो उस डेटा को कोई चुरा ना ले, उस डेटा का यूज़ करके कोई कंपनी उसको कोई सामान तो नहीं बेचने वाली। हो सकता है ना कि भाई मान लो आपके एरिया में कई सारे ऐसे पेशेंट हैं जिनको डायबिटीज़ है, तो उन सबने अपनी हेल्थ आईडी बनाई हुई है, तो उस हेल्थ आईडी में तो लिखा होगा ना कि आपको डायबिटीज़ के टेस्ट करवाने को बोला गया है, आपकी जो अंडरलाइंग कंडीशन है वो डायबिटीज़ है या बीपी है। तो अगर ये सारा का सारा डेटा पूरा जो गवर्नमेंट के साथ पास में है, अगर ये सारा डेटा किसी कंपनी के पास चला जाए, ऐसी कंपनी जो डायबिटीज़ के रिगार्डिंग टैबलेट्स बनाती है, मतलब दवाइयाँ बनाती है, तो फिर उसको पता लग गया कि भाई यहाँ पर जो पेशेंट डायबिटीज़ के बहुत ज़्यादा हैं, तो अब वो बार बार आपका डेटा को यूज़ करके आपको मैसेज कर रही है कि भाई आपको डायबिटीज़ के रिगार्डिंग ड्रग्स चाहिए तो नहीं चाहिए, जो आपका हमारे यहाँ पर हॉस्पिटल है यहाँ पर आपका इलाज करवाओ। तो ये सब चीज़ें जो है प्राइवेसी के अगेंस्ट चली जाती है कि भाई मैंने अपनी हेल्थ आईडी बनाई थी स्पेसिफिकली डॉक्टर को दिखाने के लिए कि भाई मेरे कौन कौन से टेस्ट मैं करवा चुका हूँ और क्या क्या उनके रिजल्ट्स आए हैं। मैंने अपने आप को कमर्शलाइज नहीं करा था कि भाई मेरे डेटा को यूज़ करके आप मुझे ही जो है दवाइयाँ बेचो। That is also against the right to privacy. तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ये जो सुपरविजन है कि ऐसा ना हो, वो कौन इंश्योर करेगा? This will be ensured by the National Health Authority. National Health Authority that comes under the Ministry of Health and Family Welfare. National Health Authority is responsible for the implementation of this NDHM. ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मतलब ध्यान रखना है इस चीज़ को। चलो, और ये जो स्कीम है वो स्कीम किसके अंडर आती है? This schemes comes under the Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Ayushman Bharat Jan Arogya Yojana, P M J A Y या फिर A B J A Y, जो भी आपका दिल करे, ठीक है। तो इस तरीके का आपको ध्यान रखना है कि क्या ये बेसिकली मिशन है। इसका बेसिक जो क्रक्स है वो यही है कि आपको जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डिजिटाइज करना है ताकि जो ट्रांसपेरेंसी है, जो एफिशिएंसी है हेल्थ सर्विसेज की, वो थोड़ी सी इंप्रूव हो सके। ठीक बात है, तो इस तरीके से आपने ध्यान रखना है। चलो नेक्स्ट है आपका प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग। इसमें क्या है? प्रायोरिटी सेक्टर लैंडिंग PSL। अगर आप किसी भी बैंक में जाते हैं लोन लेने के लिए, है ना, तो वो आपसे पूछते हैं कि आपको लोन किस चीज़ के लिए चाहिए। तो कोई भी अगर मान लो बैंक है जिसको लोन देने हैं, मान लो उसके पास सौ रुपये हैं कि भाई ये सौ रुपये का लोन अपने सभी कस्टमर्स को मिला के दे सकता है अगर कोई उसे मांगने के लिए आए तो। तो आरबीआई ने बैंक्स को ये बोला हुआ है कि इन सौ रुपये में से आपको चालीस रुपये किस में देने हैं? To the PSL sectors, priority sector lending sectors. और जो बाकी बचे हुए साठ हैं वो अपने हिसाब से आप किसी को भी दे दो, कोई दिक्कत नहीं है हमें, आरबीआई कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये चालीस कम से कम किसको जाने चाहिए? ये पीएसएल वालों को जाने चाहिए। अगर आप नाम देखो इसका प्रायोरिटी सेक्टर, मतलब ये ऐसा सेक्टर है जिसकी डेवलपमेंट, जिसकी improvement is the priority for the government, priority for the RBI. ठीक है, तो ऐसे सेक्टर्स, सेक्टर्स कौन कौन से हो सकते हैं इसमें? आपका सेक्टर होगा एग्रीकल्चर, क्योंकि India is an agricultural state, agriculture बहुत डिस्ट्रेस्ड कंडीशन में है अभी, agriculture can be the priority sector. Weaker section, weaker section जैसे फॉर एग्जांपल विमेन, Women, SC, ST, disabled, ठीक है, तो ये सारे के सारे कौन हैं? ये वीकर सेक्शन है हमारी सोसाइटी के। या फिर हम बोल सकते हैं कि वो इंडस्ट्रीज, खास करके जो माइक्रो एंटरप्राइजेज हैं, होते हैं छोटी छोटी इंडस्ट्रीज होती हैं, कॉटेज इंडस्ट्रीज जो अगरबत्ती टाइप बनाती हैं, अचार टाइप बनाती हैं, तो that are called micro enterprises. तो इन एग्रीकल्चर के रिगार्डिंग, वीकर सेक्शन के रिगार्डिंग, माइक्रो एंटरप्राइजेज के रिगार्डिंग, दूसरा रिन्यूएबल एनर्जी को प्रमोट करने के लिए अगर लोन चाहिए है तो भी वो पीएसएल के अंडर आएगा। अगर आपको कोई स्टार्टअप यूज़ कर स्टार्ट करना है, स्टार्टअप मतलब आपके पास कोई आइडिया है, उस आइडिया को इम्प्लीमेंट करने के लिए पैसे चाहिए होंगे आपको, वो पैसे कौन देगा? वो सरकार देगी, वो मतलब वो बैंक देगी। तो स्टार्टअप को शुरू करने के लिए, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, एजुकेशन, अगर आपने कोई स्कूल बनाना है, that is that also comes under the priority sector. अगर आपने कोई हेल्थ रिगार्डिंग हॉस्पिटल बनाना है तो that also comes under the priority sector. तो मतलब ये कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जहां पर आपको इम्प्रूवमेंट अगर करनी है तो फिर आपको लोन बहुत इजी रेट्स पर मिल जाना चाहिए। आपको बहुत धक्के नहीं खाने पड़े लोन लेने के लिए, क्योंकि आप अच्छा काम कर रहे हो, रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ा रहे हो, पोल्यूशन को रोक रहे हो, हेल्थ में हेल्थ में इन्वेस्ट कर रहे हो, स्कूल्स बना रहे हो, हॉस्पिटल्स बना रहे हो, that is a good thing, करो यार, अच्छी बात है। तो इसके लिए अगर आपको लोन चाहिए है तो ये पूरे सौ रुपये अगर बैंक के पास है तो उसको कम से कम जो चालीस रुपए हैं वो इन सेक्टर्स में से मिला के सबको देने पड़ेंगे। ठीक बात है, ये that is the priority sector lending, ये कंसेप्ट है। ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि रिसेंटली सरकार ने अभी जो स्टार्टअप सेक्टर है उसको पीएसएल के अंदर इंक्लूड किया था, तभी मैंने यहाँ पर भी लिखा है, पहले इंक्लूडेड नहीं था ये, अब इंक्लूड इसको किया गया है। क्योंकि अगर कोई पर्सन अपना बिजनेस शुरू कर रहा है तो अल्टीमेटली उसको पैसे की ज़रूरत पड़ती है, तो अगर उसको पैसा बहुत बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पर मिले या बहुत लेट मिले या फिर नहीं भी मिले तो फिर उसका जो आइडिया वो सारा बेकार चला जाता है, तो उसका बिजनेस शुरू नहीं हो पाता है। तो फिर अल्टीमेटली ऐसे स्टार्टअप्स को इम्प्रूव करवाने के लिए, ग्रो करवाने के लिए इनको पीएसएल कैटेगरी में रखा गया है, रिसेंटली ही रखा गया है अभी, ठीक है। तो अगर हम परसेंटेज देखें कि 40% में से भी कितने किसको मिलेंगे, 40% में से जो 10% है किसको मिलेगा? Priority sector advances should go to the weaker section, ठीक है। 10% आपको किसको देना है? वीकर सेक्शन को देना है, चाहे वो फीमेल हो, चाहे वो एससी, एसटी या डिसेबल्ड या फिर कोई स्पेशली एबल्ड या फिर और कोई भी, अगर हमारी ट्राइबल पीपल हो सकते हैं ना, तो उस तरीके से उनको देना है 10%। एग्रीकल्चर को जाएगा एटीन परसेंट, एटीन परसेंट जाएगा आपको एग्रीकल्चर को, और जिसमें से 18% में से भी 8% उनको जाएगा जो कौन है आपके स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स।
स्मॉल मार्जिनल फार्मर जिनके पास जो लैंड है that is less than the two hectare ठीक बात है तो उनको अगर कोई लोन चाहिए है, क्या उनको कोई चीज़ें खरीदनी है, फर्टिलाइज़र खरीदना है या फिर कुछ भी उनको खरीदना है तो फिर अगर वो बैंक से लोन लेने के लिए जा रहे हैं तो फिर उनको कम से कम आठ जो रुपए हैं, सौ में से आठ रुपए उन लोगों को मिलने ही चाहिए। बाकी जो दस रुपए है एग्रीकल्चर वाले, वो आप किसी को भी दे सकते हो। अगर कोई बड़ा किसान भी आ रहा तो उसको भी दे दोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, और साथ में आपको ध्यान रखना जो 7.5 परसेंट है 7.5 percent goes to the micro industries. Micro industries जिनके पास पैसा बहुत कम है, जो बहुत कम पैमाने पर काम करते हैं। ठीक है, बाकी कितने बचे? 18, 35.5, बाकी बचे आपके 4.5 परसेंट। 4.5 परसेंट जाएँगे आपके जो बाकी बचे कैटेगरीज हैं, जैसे for example housing, health, education, startup, renewable energy, तो ये सब चीज़ें इनको जाएँगी। ठीक है, तो इस तरीके से आपको किसी भी बैंक को जितने भी वो लोन पे देती है उसका कम से कम 40 percent of total net bank credit, मतलब जितना भी लोन वो दे सकती है उसका 100 में से 40 percent should go to the priority sector lending, जिसमें से 10 प्रतिशत वीकर सेक्शन को जाएगा, 18 परसेंट एग्रीकल्चर को, 18 परसेंट का भी 8 परसेंट स्मॉल मार्जिनल फार्मर्स को less than the two hectare जिनके पास ज़मीन है, और लास्ट में 7.5 परसेंट जाएगा माइक्रो एंटरप्राइजेस को, और जो बाकी बचा 4.5 है वो जाएगा आपका बाकी बची हुई चीज़ों में, renewable energy, housing, health, sanitation, export, है ना, स्टार्टअप, ये सब में जाएगा ये। ठीक है, तो न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि अभी रिसेंटली स्टार्टअप सेक्टर को इन लोगों ने पीएसएल के अंदर इंक्लूड कर लिया था। ठीक है, तो बेसिकली कंसेप्ट क्या है, कितना बैंक किसको पैसे दे सकती है, तो ये सारी चीज़ें हल्की सी आपको इस Current Affairs के रिगार्डिंग बेसिकली पता होनी चाहिए थी, तभी इसका जो ये प्रॉपर ढांचा है, जो बिल्डिंग है, वो आपको समझ आएगा। ठीक है, तो I hope कि ये समझ आ गया है आप लोगों को। आ, तो नेक्स्ट करते हैं अपना, नेक्स्ट है अपना एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स। नाम से क्लियर है, एक इंडेक्स है जो क्या दर्शाता है कि भाई किसी भी स्टेट में जो कंडीशन है वो कितनी ज़्यादा अच्छी है कि वो एक्सपोर्ट को प्रमोट कर सके। ठीक है, तो एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स है जो कौन रिलीज करता है आपका, नीति आयोग रिलीज करता है with the collaboration of the Institute of Competitiveness. ठीक है, ये आपका ये इंडेक्स रिलीज करता है। अगर हम देखें कि ये किस बेसिस पर ये रैंक देता है कंट्रीज को, तो रैंक तो रैंक देता है ये पॉलिसी के बेसिस पर कि किसी भी स्टेट में पॉलिसी कैसी है, क्या वहाँ पर लोगों को एक्सपोर्ट करने के लिए प्रमोट किया जा रहा है, मोटिवेट किया जा रहा है, उनको कम से कम टैक्सेस पे करने पड़ रहे हैं अगर वो चीज़ एक्सपोर्ट के लिए बना रहे हैं तो। ठीक है, तो पॉलिसी कैसी है गवर्नमेंट की वहाँ पर।
ठीक है, दूसरा है बिजनेस इकोसिस्टम। अगर आपने कोई बिजनेस शुरू करा है जिसका अल्टीमेटली जो चीज़ है वो एक्सपोर्ट होने के लिए जाएगी, तो वहाँ पर कैसा इकोसिस्टम है, क्या वहाँ पर लोगों को ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करवा रहे हो, लोगों को जो प्रॉपर बेनिफिट्स हैं चाहे सोशल सिक्योरिटी के हों चाहे वेजेस के हों, वो ढंग से अवेलेबल हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। एक्सपोर्ट इकोसिस्टम, अगर आप जब चीज़ें कहीं पर भेज रहे हो, अगर मान लो आपने अपनी यहाँ पर कोई चीज़ बना दी, अब वो ट्रांसपोर्ट करनी है, पहले वो आपका ये जो कोस्टल एरिया है वहाँ तक जाएगा, अगर शिप के थ्रू अगर आप प्रोवाइड करवा रहे हो सामान को तो पहले कोस्ट पे जाएगा, कोस्ट पे सारी चेकिंग होगी और अल्टीमेटली वो किसी और कंट्री के थ्रू कंट्री में चला जाएगा। That is the export ecosystem कि अल्टीमेटली एक्सपोर्ट करने के लिए आपकी पूरी होल कंट्री में जो पॉलिसी है वो कैसी है। आपको हर स्टेट में से गुजरने के बाद टैक्स तो नहीं देना पड़ रहा, आपका जो सामान किसी ट्रक के अंदर रखा हुआ है उस ट्रक को बार बार तो नहीं चेक किया जा रहा, जिससे आपका जो सामान है वो डिले हो रहा है कहीं पर जाने के लिए। तो कैसा इकोसिस्टम एक्सपोर्ट करने के लिए। और लास्ट है आपका एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस कि जब सब चीज़ें अच्छी हैं तो फिर कौन सा स्टेट ऐसा है जिसने काफ़ी ज़्यादा अपने आप में इंप्रूवमेंट दिखाई है, तभी उसका जो रैंक है वो अच्छा होगा, अगर नहीं दिखाई तो रैंक अच्छा नहीं होगा। ठीक है, तो हमें चार पैरामीटर ध्यान रखने हैं, policy, business ecosystem, export ecosystem and export performance. Paper में कुछ इंडेक्स पर आते हैं और खास करके पैरामीटर्स पर आते हैं, क्योंकि अब ना वो टाइम चला गया जहाँ से पूछते थे कि इंडिया का रैंक कितना है, तो वो तो टाइम चले गए, वो तो बहुत ईजी क्वेश्चंस हो गए हैं अब। अब आपका जो क्वेश्चन आता है इंडेक्सेस के पैरामीटर्स पर कि किस बेसिस पर किसी भी चीज़ को, किसी भी स्टेट को वो रैंक दिया गया है तो वो क्यों दिया गया है। ठीक है, तो आपको इंडेक्स के पैरामीटर जरूर ध्यान रखने हैं। अगर हम देखें कि इसमें टॉप किसने किया है, इंडिया में it has been topped, India का ही रैंक, इंडिया का ही इंडेक्स है वैसे तो। स्टेट है आपका गुजरात, महाराष्ट्र एंड तमिलनाडु। ये तीन स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि यार देखो एक तो गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु तीनों ही कोस्टल स्टेट्स हैं जिनके पास अरेबियन सी लगता होता है, इंडियन ओशन लगता है, तो फिर अल्टीमेटली जितना भी एक्सपोर्ट वाटर के थ्रू करवाना है तो इनको किसी और स्टेट से परमिशन लेनी नहीं पड़ रही, तो इसीलिए इनका जो पूरा एक्सपोर्ट का इकोसिस्टम है वो बहुत अच्छा है। अगर हम बात करें दिल्ली की, दिल्ली ने भी टॉप किया, ऐसी बात नहीं है। अगर हम यूटी की बात करें तो दिल्ली हैज़ टॉप्ड, लेकिन दिल्ली के कंपैरिजन में अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की, मध्य प्रदेश में कोई चीज़ बनी है उसको आपको जापान भेजना है तो मध्य प्रदेश को पहले वो चीज़ उड़ीसा, छत्तीसगढ़ से होते हुए बे ऑफ बंगाल तक लेकर आनी पड़ेगी, तभी वो जापान की तरफ जाएगी। तो मतलब मध्य प्रदेश को दो स्टेट्स की परमिशन चाहिए है फॉर द एक्सपोर्ट, लेकिन महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु इसको किसी भी स्टेट की परमिशन की ज़रूरत नहीं है, तभी यहाँ पर जो एक्सपोर्ट का लेवल है वो बहुत ज़्यादा है। तो आपको इस तरीके से ध्यान रखना है कि भाई तीन स्टेट्स ऐसे हैं जिनमें काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी हैं, तो कोस्टल स्टेट्स ये वाले हैं। अगर हम लैंड लॉक्ड स्टेट्स की बात करें कि जिनका कोई भी एरिया ओशन से टच नहीं करता, उनमें टॉप किया है राजस्थान ने।
इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं भी याद रखो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सिंपल इतना ध्यान रख लेना कि कौन से स्टेट ने टॉप किया है। अगर हम यूटीज की बात करें तो यूटी में किसने टॉप किया है? दिल्ली ने टॉप किया है। तो ये दो कम से कम तो आप ध्यान रख ही लेना। और साथ में आपको ध्यान रखना है कि इंडिया का अगर जितना भी एक्सपोर्ट होता है उसका 70 परसेंट जो है वो कहाँ से होता है? महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु तो हमने तीन स्टेट्स देखे ही अभी, साथ में दो और हैं, कर्नाटका और तेलंगाना। देखो सारे स्टेट्स वही हैं जिनको जो वाटर बॉडी है वो टच कर रही है एक्सेप्ट तेलंगाना, बट पहले आंध्र प्रदेश का ही पार्ट था तो ज़्यादा दूर भी नहीं है। तो ये पांच स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर पूरे इंडिया का जो 70 परसेंट एक्सपोर्ट है वो इन्हीं पांच स्टेट से किया जाता है। ठीक है, तो आपको कम से कम ये डेटा तो ध्यान में रखना ही है। ठीक है, तो टॉप थ्री स्टेट्स कौन से हैं, यूटी में किसने टॉप किया है और अल्टीमेटली ऐसे कौन से पांच स्टेट्स हैं जहां पर सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट किया जाता है। तो आपको भी इससे ये पता लग गया है कि भाई पूरे इंडिया में कुछ स्टेट्स ही ऐसे हैं जो एक्सपोर्ट को प्रमोट करते हैं, बाकी जो स्टेट्स हैं वो या तो खुद की कंजम्पशन के लिए काम करते हैं या फिर वहाँ पर इंडस्ट्रीज ही नहीं है, बिजनेस एनवायरनमेंट ही ऐसा नहीं है कि वो कहीं चीज़ बनाए और किसी को बेच दे। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि भाई ऐसा क्यों है, एक्सपोर्ट प्रमोशन में फंडामेंटल चैलेंजेस क्या क्या हैं। पहला तो आपका intra and inter regional disparities. Inter regional मतलब छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश के बीच में डिस्पैरिटी, जो आ, सरकार है मध्य प्रदेश की उसमें ज़्यादा अच्छी पॉलिसी बनाने के लायक वो है, छत्तीसगढ़ में वो अच्छी पॉलिसी नहीं बना पाती है, तो that is the inter regional disparity. Maybe वहाँ पर जो रॉ मटेरियल्स हैं छत्तीसगढ़ में वो ज़्यादा नहीं हो, एमपी में वो ज़्यादा हो, तो ये सब जो चीज़ें मिलती हैं that is ultimately inter regional disparity. Next आपका इंट्रा रीजनल। इंट्रा रीजनल का मतलब विद इन द रीजन, मतलब मध्य प्रदेश में भी ऐसा नहीं कि पूरा मध्य प्रदेश ही डेवलप्ड है, मध्य प्रदेश में कुछ जगहें ऐसी हैं जहाँ पर ज़्यादा एक्सपोर्ट के लिए प्रमोशन मिलता है, कई जगह ऐसी जहाँ पर नहीं मिलता। तो inter regional plus inter regional disparities in the export promotion is the biggest challenge in the export prevention of India. ठीक है, तो आपने ध्यान रखना है ये वाला। प्लस पुअर ट्रेड सपोर्ट है, ट्रेड करने के लिए जो भी चीज़ें चाहिए हैं, चाहे ट्रांसपोर्ट चाहिए है, चाहे शिप्स चाहिए हैं, चाहे वो टाइम पर चीज़ें पहुंचानी है, उन सब के लिए जो फैसिलिटीज़ हैं वो इतनी अच्छी प्रोवाइडेड नहीं है। एक तो ये ध्यान रखना है। लास्ट में poor R and D infrastructure, मतलब जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का बेसिकली कंसेप्ट है कि भाई आपने रिसर्च करनी है, इनोवेशन करनी है, उसके बाद आपने चीज़ बेचनी है, क्योंकि नई चीज़ की डिमांड ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू पुरानी चीज़। अगर नॉर्मल कोई चीज़ हर कंट्री बना रही है तो फिर वो हर कंट्री बनाई रही, एक्सपोर्ट क्यों करोगे? एक्सपोर्ट तो तब प्रमोट होगा ना जब आपके देश में वो चीज़ बनती है और बाकी जगहों पर वो नहीं है, है ना। तो अगर इंडिया में रिसर्च ज़्यादा होती, इनोवेशन ज़्यादा होती, तो फिर अल्टीमेटली जो इंडिया का एक्सपोर्ट होता वो बढ़ जाता। लेकिन जब इनोवेशन ही नहीं है, रिसर्च ही नहीं है, तो एक्सपोर्ट भी नहीं बढ़ रहा है। ठीक है, तो ये कुछ चैलेंजेस हैं रिगार्डिंग दी एक्सपोर्ट प्रमोशन को जो प्रोहिबिट करते हैं, जो थोड़ा सा कम रखते हैं। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि क्या ये इंडेक्स है, कौन ये रिलीज करता है, क्या इसके पैरामीटर्स हैं, क्या इसमें टॉप और वर्स्ट सिचुएशंस हैं और क्या इसके चैलेंजेस हैं। ठीक है, तो इतना ही आपने इसमें ध्यान रखना था। ठीक है, चल रहे हैं आगे।
What is Beidou? है ना, ये जैकी श्रॉफ वाला बीडू नहीं है, that is the, uh, Beidou is the navigation system of the China. It is the navigation system of China. जैसे अगर हम लोग गूगल मैप लगाते हैं कि भाई ये रास्ता यहाँ जाता है, यहाँ से लेफ्ट मुड़ जाओ, यहाँ से राइट मुड़ जाओ, तो वो क्या है, that is a kind of navigation system. ठीक है, तो ऐसे ही हर कंट्री ने अपने लिए नेविगेशन सिस्टम बना रखा है। हम जो अभी यूज़ करते हैं इंडिया वाले गूगल के through, that is the GPS, है ना, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, वो यूएसए का है। ठीक है, तो वो यूएसए का हम लोग यूज़ करते हैं नेविगेशन सिस्टम। ऐसे ही जो चाइना है उसने अपना बनाया हुआ है, उसका नाम क्या है, उसका नाम है बीडू। ठीक है, तो जितनी भी ये नेविगेशन सिस्टम होते हैं उनका काम होता है कि भाई पूरे जगहों को नेविगेट करवाना, कि भाई बेसिकली, अ, कौन सी चीज़ कहाँ पर है, कम्युनिकेशन प्रोवाइड करवाना कि भाई यहाँ से लेफ्ट मुड़ जाओ, यहाँ से राइट मुड़ जाओ, मैसेजेस सेंड करना कि आपकी डेस्टिनेशन आ चुकी है। तो ये सब जो चीज़ें हैं that are the functions of a navigation system. ठीक बात है, तो आपने ध्यान रखना है चाइना वाले का नाम क्या है, बीडू है। और ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि रिसेंटली अभी इसने बीडू नेविगेशन सिस्टम की जो कॉन्स्टलेशन है उसको पूरा अचीव कर लिया है। ठीक है, जैसे अगर हम बात करें ये जो कम्युनिकेशन है कि भाई यहाँ पर ये चीज़ है, यहाँ पर ये चीज़ है, इसके लिए कम से सैटेलाइट तो लगते हैं ना। तो अल्टीमेटली इस सिस्टम में there is the maximum number of satellites. Satellites के थ्रू ही तो पता लगेगा ना कि भाई कौन सी चीज़ कहाँ पर है। और जो कम्युनिकेशन है कि भाई यहाँ आपका डेस्टिनेशन आ गया है ना, ये अपना बेसिकली यहाँ से लेफ्ट मुड़ जाओ, यहाँ से राइट मुड़ जाओ, ये सब चीज़ें सैटेलाइट ही तो प्रोवाइड करेगा। तो जो पूरा नेविगेशन सिस्टम है उसके अंदर कई सैटेलाइट्स होती हैं जो पूरी एरिया को कवर करती हैं हर टाइम पे। क्योंकि सैटेलाइट क्या होती है, वो अर्थ के अराउंड घूमती है ना इस तरीके से, तो वो एक बार अगर घूम गई तो फिर मान लो अभी यहाँ पर है तो इसने यहाँ का एरिया तो देख लिया, जब ये इस एरिया में चली गई है तब इस एरिया में देखने के लिए कोई नहीं है, है ना। तो ऐसी सैटेलाइट्स कई सारी होती है, एक नहीं होती है। तो कई सैटेलाइट्स एक जगह पर कॉन्स्टेंटली फोकस करती हैं कि भाई जब भी पर्सन अगर चाहे उस सिस्टम को यूज़ करना तो वो कर सके, कम से कम उस, अ, सरफेस के ऊपर हमेशा सैटेलाइट, अ, प्रेजेंट हो ताकि चीज़ों का वो बता सके कि भाई कौन सी चीज़ कहाँ पर है। तो these are basically communication satellites. ठीक है, तो बीडू की अगर हम बात करें तो इसमें है आपके 27 सैटेलाइट्स हैं जो अल्टीमेटली इस पूरे सिस्टम को बना रही हैं। तो 27 सैटेलाइट को जो ग्रुप है उसको हम लोग बोलते हैं कॉन्स्टलेशन। तो जब ये पूरा का पूरा 27 सैटेलाइट पहुंचाई जा चुकी है स्पेस में, अब इन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है, इसका मतलब जो बीडू नेविगेशन सिस्टम है उसका काम कंप्लीट हो चुका है। इसलिए अगस्त में इसका काम कंप्लीट हो चुका था और इसलिए न्यूज़ में था। ठीक है, तो आप लोगों को पता लग गया है कि बीडू क्या है, it is a kind of navigation system जिसके अंदर कई सारी जो सैटेलाइट्स होती हैं वो हर टाइम उस जगह पर देखती रहती हैं और आपको ये, अ, डेटा प्रोवाइड करती रहती हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ पर है और कितनी दूर है और क्या उसका बेसिकली अगर आप कितनी स्पीड से जाओगे तो कितनी जल्दी पहुँच जाओगे। तो ये सब जो पूरी एनालिसिस है वो करके देती है आपको।
ठीक है, तो अगर हम बात करें चाइना का नाम क्या है, बीडू है। इस तरीके से हर एक कंट्री का अपना है। जो जीपीएस है that is of the US government. ठीक है, जो रशिया का है, रशिया का है ग्लोनास। ये इंपॉर्टेंट है, ये कम से कम आपको याद होने चाहिए। ये जीपीएस है यूएसए का, रशिया का है ग्लोनास। अगर हम यूरोपियन यूनियन की बात करें तो उनका है गैलीलियो। ठीक है, नेक्स्ट है इंडिया का। देखो इंडिया का भी है, इंडिया का है NavIC, navigation through Indian constellation. अभी हम लोग क्या यूज़ करते हैं, जीपीएस यूज़ करते हैं। हम लोग 1999 में जब कारगिल वॉर हुआ था तभी जीपीएस ही यूज़ करते थे, लेकिन उस टाइम पर उस टाइम पर यूएसए ने हमें इन्फॉर्मेशन देने से मना कर दिया था कि भाई बेसिकली पाकिस्तानी जो फोर्सेस हैं वो कहाँ पर प्रेजेंट है। तो उस टाइम पर उस टाइम पर हमें ये लगा कि भाई अगर हमारे पास खुद का नेविगेशन सिस्टम होता तो हमें यूएसए से हेल्प नहीं मांगनी पड़ती। तो उस टाइम में पता होता कि भाई पाकिस्तान की आर्मी जो है वो कहाँ पर सिचुएटेड है। तो फिर इंडिया ने उसके बाद से सोचा कि भाई आज से हम लोग काम करेंगे अपने नेविगेशन सिस्टम पर, जीपीएस वाला नहीं यूज़ करेंगे। तो रिसेंटली अभी नाविक का भी काम खत्म हो चुका है। जैसे बीडू में ट्वेंटी सेवन सैटेलाइट्स हैं, वैसे ही नाविक में हैं आपकी एट सैटेलाइट्स, आठ सैटेलाइट्स हैं, जिसमें से जो तीन हैं, तीन are the GEO, geo stationary earth orbit में है, जियो स्टेशनरी अर्थ ऑर्बिट में है तीन, और जो पांच हैं they are in the geo stationary synchronous orbit, geo synchronous orbit, sorry geo stationary earth orbit में है तीन और जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में है आपकी पांच। तो टोटल इंडिया की आठ सैटेलाइट्स हैं जो नाविक को पूरा करती है। तो अभी बेसिकली इसके इसके ऊपर काम चल रहा है कि किस तरीके से फ़ोन में, किस तरीके से लैपटॉप्स में इसको यूज़ किया जाए। जैसे अभी फ़ोन आते हैं हमारे जीपीएस इनेबल्ड फ़ोन्स, फिर क्या आएंगे हमारे नाविक इनेबल्ड फ़ोन्स। तो रिसेंटली कुछ कंपनीज ऐसी हैं जो ऐसी चिप बना रही हैं जिसको यूज़ करके हम लोग नाविक का जो डेटा है वो अपने फ़ोन्स में यूज़ कर सकते हैं। तब अगर हमें कहीं जाना होगा तो जीपीएस हम नहीं लगाएंगे, हम लोग नाविक लगाएंगे। ठीक है, तो आपको चीज़ ध्यान रखनी है। नाविक बेसिकली इंडिया का navigation with Indian constellation NavIC है। आठ सैटेलाइट्स हैं, तीन जीईओ में हैं और जो पांच हैं वो जीएसओ में है। ठीक है, ध्यान रहेगा। चलो ट्वेंटी सेवन सैटेलाइट हम लोगों ने देख ली, इसका काम देख लो क्या है। काम इसका बेसिकली यही है, इन चाइना वाला है बेसिकली, लेकिन हर नेविगेशन सिस्टम का काम यही होता है। जैसे फॉर एग्जांपल डिफरेंट सेक्टर्स में इसके काम आ सकते हैं, फिशरी में काम आ सकते हैं, फॉरेस्ट्री में, पब्लिक सिक्योरिटी में, नेविगेशन में, टाइमिंग में बताने में, पोजिशनिंग बताने में, किसी भी चीज़ को मैसेज सेंड करने में। तो ये सब चीज़ें जो हैं इसके लिए काम आती हैं। आपको पता ही यार, हम लोग फ़ोन यूज़ करते हैं, जीपीएस यूज़ करते हैं, गूगल मैप्स यूज़ करते हैं, तो सारा का सारा सिस्टम जो चलता है वो इन बीडू के अकॉर्डिंग चलता है चाइना में। इंडिया में भी जीपीएस के अकॉर्डिंग चलता है, बट रिसेंटली अभी नाविक भी आने वाला है, है ना। कई फ़ोन में तो नाविक अभी स्टोर करवाया जा चुका है, बस उनको अभी लॉन्च करने की देरी है। तो जब ये लॉन्च हो जाएगा तो आप उसको याद कर लेना। ओके, चलो, तो आपको ये पांच सभी चारों कंट्रीज के पता होने चाहिए कि भाई किसका नेविगेशन सिस्टम का नाम क्या है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका digital quality of life index, नाम से ही क्लियर है, डिजिटल क्वालिटी ऑफ लाइफ है, मतलब किसी भी पर्सन को कितना ज़्यादा इंटरनेट की अफोर्डेबिलिटी है, कितना क्वालिटेटिव इंटरनेट है, कितनी क्वांटिटी उसको प्रोवाइडेड है, तो उसके रिगार्डिंग जो इंडेक्स निकालता है that is index released by this Surfshark. एक वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है बेसिकली, कोई इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। पेपर में अभी क्या है, जो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं वो तो आती ही आती हैं क्योंकि उसको सब बच्चे पढ़ते हैं, लेकिन कुछ इंडेक्स ऐसे होते हैं जिनको बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं छापती, लेकिन उस पर भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इसलिए जो भी इंडेक्स आए पेपर में उसको आपके अकॉर्डिंग, उसके मतलब उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को पता लगाना है कि भाई किसका रैंक अच्छा है, किसका रैंक बुरा है, ठीक है। इतना तो कर ही सकते हैं हम लोग। तो हम देखते हैं digital quality of life index कौन रिलीज करता है। It is released by this Surfshark, जो क्या है एक वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है। ओके, अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया का रैंक है इसमें 57 out of 85 countries. 57 out of 85 countries India का रैंक है। और ये कैसे रैंक करता है कंट्रीज को? On the basis of internet affordability, कि कोई भी जो पर्सन है वो कितना, आ, कितना मतलब जल्दी इंटरनेट को अफोर्ड कर सकता है, महंगा तो नहीं है क्या। नेक्स्ट है क्वालिटी। आपने डेटा पैक डलवा लिया लेकिन चलता कहीं पर नहीं है वो, तो फायदा क्या उस चीज़ का। तो क्वालिटी भी इंपॉर्टेंट है, इंटरनेट को अफोर्ड करना भी इंपॉर्टेंट है, उसकी क्वालिटी को मेंटेन करना भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका इलेक्ट्रॉनिक इंफ्रास्ट्रक्चर। इलेक्ट्रॉनिक इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब होता है जो भी आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हो उसके रिगार्डिंग जो भी वाईफाई सिस्टम है या फिर जो आपका ब्रॉडबैंड नेटवर्क है उसकी जो तारें हैं वो हर जगह बिछी हुई हैं कि नहीं बिछी हुई हैं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर है या नहीं है, that is the electronic infrastructure. Next है सिक्योरिटी एंड गवर्नमेंट, मतलब जो आपका डेटा आप यूज़ कर रहे हो, चाहे कोई भी आप यूट्यूब पे चीज़ें देखते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे आप कुछ पोस्ट करते हैं, तो ये सब जो चीज़ें हैं वो आपकी सिक्योर हैं या नहीं है, आपका डेटा हैक तो नहीं हो रहा है। तो अल्टीमेटली वो जो सारी चीज़ें हैं वो इसके बेसिस पर ये जो सर्फशार्क है आपकी किसी भी आपकी कंट्री को रैंक देता है। और इंडिया में इसने रैंक दिया है 57 आउट ऑफ 85 कंट्रीज। जो फर्स्ट है, फर्स्ट कौन आया है? हमेशा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज ही आती हैं, डेनमार्क, नॉर्वे वगैरह वाली। तो यहाँ पर भी डेनमार्क फर्स्ट है और स्वीडन सेकंड है और थर्ड आपकी कनाडा है। तो बस दो याद रख लो सिंपल, डेनमार्क और जो स्वीडन है, they those are the top two countries, क्योंकि इन कंट्रीज़ में इतना ज़्यादा डेवलप्ड चीज़ें हो चुकी हैं कि भाई लोगों को अब, अ, इंटरनेट की जो क्वालिटी है, जो अफोर्डेबिलिटी है, वो बहुत अच्छे रेट्स पर मिल जाती है। तो यहाँ पर क्वालिटी ऑफ लाइफ भी अच्छी है because of this internet thing, ठीक है। तो कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जो डेवलप्ड हैं। और अगर हम बात करें कि सबसे ज़्यादा जो चीपेस्ट इंटरनेट है चीपेस्ट इंटरनेट का मतलब है कि एक पर्सन को इंटरनेट को अफोर्ड करने के लिए कितने घंटे काम करना पड़ेगा। तो जितने ज़्यादा घंटे काम करना पड़ेगा मतलब उतना इंटरनेट महंगा है, जितने कम घंटे काम करना पड़ेगा मतलब उतना ही इंटरनेट सस्ता है। तो फिर इसराइल एक ऐसी कंट्री है which afford the cheapest internet. ये इंपॉर्टेंट डेटा है इसराइल वाला, ठीक है। इंडिया भी अगर हम बात करें तो India is on the fifty seventh rank. अलग अलग पैरामीटर्स ने अलग अलग चीज़ें दे रखी है इंडिया को कि भाई इंडिया जो है इंटरनेट अफोर्डेबिलिटी के केस में नाइन्थ रैंक पर है, क्योंकि अभी देखो फ्री इंटरनेट बेसिकली मिल जाता है। अब फ्री तो नहीं कह सकते बट काइंड ऑफ फ्री है। पहले तो सिंपल एक जीबी मिलता था पूरे महीने चलाने के लिए, अब कम से कम डेढ़ जीबी एक दिन में मिल जाता है, दो जीबी एक दिन में मिल जाता है। तो बेसिकली जो अफोर्डेबिलिटी है तो वो थोड़ी सी बढ़ गई है विद द प्रीवियस टाइम्स। पहले थोड़े जो पैक्स होते थे वो महंगे होते थे, अब थोड़े सस्ते हो गए हैं। आफ्टर दिस जियो के छः महीने के फ्री के बाद तो सभी कंपनीज ने अपने जो रेट्स हैं वो डाउन कर दिए हैं। तो अफोर्डेबिलिटी इंडिया में बढ़ी है, तो इसलिए इंडिया का रैंक जो है नाइन्थ है, काफ़ी अच्छा रैंक माना जा रहा है, ठीक है। तो कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर इंटरनेट क्वालिटी में कि क्वालिटी कैसी है, क्वालिटी है सेवेंटी एट, तो मतलब बॉटम टेन में है। इंटरनेट अफोर्ड तो सब कर पा रहे हैं लेकिन क्वालिटी नहीं है, कहीं पर चलता ही नहीं है। अगर आप किसी अपने घर में बैठे हो, किसी और कमरे में बैठे हो तो चलता ही नहीं है, तो फ़ायदा क्या हो इसी इंटरनेट के होने का। तो क्वालिटी वाइज थोड़ा सा हम लोग पीछे हैं, खास करके बांग्लादेश से पीछे हैं हम लोग, हम नेपाल से पीछे हैं, हम नाइजीरिया से पीछे हैं, अफ्रीकन कंट्री है नाइजीरिया, मतलब हद हो गई अब तो इस चीज़ की। तो आपने ध्यान रखना है इंडिया में अफोर्डेबिलिटी भले ही हाई है लेकिन जो क्वालिटी है वो बहुत लो है, इंटरनेट चलता नहीं है ज़्यादातर। और अगर हम ओवरऑल रैंक की बात करें तो इंडिया का रैंक आपका 57, तो वो भी थोड़ा सा कम ही माना जा रहा है क्योंकि और चीज़ें इंप्रूव हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या इंडेक्स है, किस बेसिस पर इसको रैंक दिया जाता है कंट्रीज़ को, और इंडिया का क्या रैंक है और फर्स्ट और सेकंड कौन है, इसके बारे में थोड़ा सा हम हमने देख लिया अभी, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपका वर्ल्ड बायोफ्यूल डे इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिसेंटली अभी टेंथ ऑफ अगस्त को, टेंथ ऑफ अगस्त को we have celebrated the world biofuel day, ठीक है। ये हम क्यों मनाते हैं, क्योंकि इसी दिन ही जो आपके क्रिस्टियन कार्ल डीजल थे, जिन्होंने डीजल की बेसिकली इन्वेंशन करी थी, इस पर्सन के नाम पर ही डीजल नाम पड़ा है, इन्होंने पहली बार एक इंजन को चलाया था with the usage of the peanut oil. जो पीनट ऑयल था उसको यूज़ करके, इस ऑयल को यूज़ करके इन्होंने एक इंजन को चलाया था, एक व्हीकल को चलाया था। तो उसी के नाम पर जो है ये हम वर्ल्ड बायोफ्यूल डे मनाते हैं। तो हमें ये देखना है कि बायोफ्यूल बेसिकली होता क्या है, है ना। बायो का देखो मतलब क्या होता है, बायो इज बेसिकली लिविंग, और फ्यूल का मतलब है जिससे कोई व्हीकल आगे की तरफ चले। तो जो फ्यूल हम लोग बनाते हैं with the usage of living organisms, living organism में क्या आ सकते हैं, आपके प्लांट्स आ सकते हैं, आपकी एल्गी आ सकती है जो काई होती है, algae is also a plant kind of. तो ऐसी चीज़ें, ऐसे फ्यूल जो ऑर्गेनिक मैटर को यूज़ करके बनाई जाती हैं, चाहे वो ऑर्गेनिक मैटर लिविंग हो या फिर पहले जीवित थे अब नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल ह्यूमंस हैं हम लोग, ह्यूमंस में क्या ऑर्गेनिक मैटर होता है? तो हम जीवित हैं तब भी ऑर्गेनिक मैटर है, और जब हम मर गए हैं तब भी ऑर्गेनिक मैटर तो बचा ही हुआ है पूरी बॉडी में, उसी को तो डिकम्पोज करते हैं बैक्टीरियाज हमारी बॉडी में, ठीक है। तो चाहे लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, चाहे अभी लिविंग नहीं है, पहले लिविंग था कुछ टाइम पहले, तो अगर हम उनकी हेल्प से कोई भी फ्यूल बनाते हैं तो that fuel is known as the biofuel. ठीक बात है। चलो अगर हम इसकी थीम देखें तो थीम है आपकी this is the biofuel towards Atmanirbhar Bharat. देखो जितने ज़्यादा हम बायोफ्यूल अपनी कंट्री में ग्रो करवा पाए, इसका मतलब उतने ही रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट हमें पेट्रोल डीजल की कम है, है ना। तो फिर अल्टीमेटली हमें इंपोर्ट भी कम करना पड़ेगा पेट्रोल या डीजल को, तो फिर वो हमारे लिए अच्छी बात है। तो इसलिए सरकार चाहती है कि भाई इंडिया में पेट्रोल डीजल की रिक्वायरमेंट कम हो, इंपोर्ट कम कर सकें, इसलिए सारे के सारे जो फ्यूल है, खास करके जो बायोफ्यूल है वो इंडिया में ही बने। ठीक है, तो देखते हैं बायोफ्यूल बनते कैसे हैं। तो अपनी थीम ध्यान रखनी है, डे ध्यान रखना है और क्यों मनाया जाता है ये ध्यान रखना है। ओके, चलो बायोफ्यूल्स कौन से होते हैं? They are produced from an organic matter, चाहे लिविंग हो या फिर वंस लिविंग मटेरियल, पहले जीवित था अब नहीं है, तो उसके, उसके भी हेल्प से हम लोग बायोफ्यूल बना सकते हैं। तो अगर हम देखें कि क्लासिफिकेशन ऑफ बायोफ्यूल्स, बायोफ्यूल्स कितने तरीके के होते हैं, वो तो बायोफ्यूल्स होते हैं आपके first generation, second generation, third generation and fourth generation. तो ये चार तरीके के बायोफ्यूल्स होते हैं किसी भी एरिया में, किसी भी कंट्री में, किसी भी कंसेप्ट में। तो जो फर्स्ट जनरेशन बायोफ्यूल है ये कैसे बनते हैं? ये बनते हैं आपके by the use of food crops. जो फूड क्रॉप्स है, चाहे शुगर केन है चाहे वीट है, इसको यूज़ करके अगर आप बायोफ्यूल बनाते हो तो फिर वो क्या कहा जाएगा, उसको कहेंगे फर्स्ट जनरेशन बायोफ्यूल। हम लोगों ने पिछले महीने में एक बार इथेनॉल की बात करी थी कि इंडिया में जो इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम है वो चलता है, जिसमें सरकार ने ये बोला है कि अभी आप पेट्रोल में कम से कम टेन परसेंट का जो ब्लेंडिंग है इथेनॉल का वो करो, ताकि पेट्रोल की भी डिमांड है वो कम हो और अल्टीमेटली पोल्यूशन भी कम हो। तो इथेनॉल क्या है? इथेनॉल इज अ बायोफ्यूल। वो कैसे बनता है? शुगर केन का जो वेस्ट है, वीट क्रॉप का जो वेस्ट है, राइस क्रॉप का जो वेस्ट है, उस वेस्ट को यूज करके जब आप कोई फ्यूल बनाते हो तो that fuel is called the biofuel and that is the first generation biofuel. ठीक बात है। तो इथेनॉल वाला एक बार हमने किया था, एक बार रिवाइज करना उसको, इससे लिंक करके देखना तो आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर होंगी। ठीक बात है। तो फर्स्ट जनरेशन बायोफ्यूल जो किससे बनता है? By the usage of food crops. ठीक बात है। सेकेंड जनरेशन है जो कैसे बनता है आपका? By the non food crops.
मतलब स्पेसिफिकली आप ऐसी क्रॉप लगाते हो जिनको यूज करके आप बायोफ्यूल बना लोगे, मतलब उन क्रॉप को लगाने का मकसद ही है कि बायोफ्यूल बनाना है। For example there is a plant called jatropha. Jatropha plant है जो आपको ये एरिड एरिया में मिल जाएगा, खास करके राजस्थान गुजरात वाले एरिया में। तो ये स्पेशली उगाया जाता है ताकि इसे बायोफ्यूल बन सके, और बायोफ्यूल अगर बन गया तो उस फ्यूल को कहाँ यूज करोगे, व्हीकल्स में यूज कर लोगे, तो अच्छी चीज़ है वो आप लोगों के लिए, ठीक है। तो जो सेकेंड जनरेशन बायोफ्यूल है वो कैसे बनता है, by the usage of non food crops, ठीक बात है। थर्ड जनरेशन जो बायोफ्यूल है वो बनता है आपका by the use of algae. Algae मतलब जो काई है, है ना, तो बेसिकली जो एल्गी है वो भी एक तरीके का प्लांट है। तो जब आप एल्गी की हेल्प से एल्गी को यूज करके बायोफ्यूल बनाते हो तो फिर अल्टीमेटली हम उसको बोलते हैं that is the third generation biofuel, ठीक बात है। फोर्थ जनरेशन बायोफ्यूल वो फ्यूल्स होते हैं जो बेसिकली वो क्रॉप्स लगाओ जिसमें सेकंड, जिसमें बेसिकली, अ, कार्बन की जो कंटेंट है वो ज़्यादा हो, मतलब जेनेटिकली इंजीनियर्ड हो जिनके पास जो अमाउंट ऑफ कार्बन है वो ज़्यादा हो, क्योंकि हमें ये पता है कि नॉर्मल जो क्रॉप्स होती हैं उनमें कार्बन कंटेंट होता है, शुगर केन में भी है, राइस में भी है, वीट में भी है, लेकिन आपने इन क्रॉप्स के जो प्लांट्स हैं उनमें कुछ चेंजेस ऐसे करने हैं, कुछ इस तरीके से जेनेटिकली मॉडिफिकेशन करनी है कि उनमें कार्बन का जो अमाउंट है वो बढ़ जाए, ठीक है। अगर वो कार्बन का अमाउंट अगर बढ़ा दिया आपने, खास करके ऐसी क्रॉप में जो स्पेशली आपने लगाई है for the production of biofuel, जो सेकंड जनरेशन हम लोगों ने किया था, तो फिर आपने वो क्रॉप्स लगा दी बाय द जेनेटिक मॉडिफिकेशन और फिर अल्टीमेटली उससे जो है फ्यूल बना लिया, तो that fuel is the fourth generation biofuel, ठीक है। तो फोर्थ जनरेशन कौन सा है आपका, ऐसी क्रॉप जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड है और जिनके खास करके उनमें हाई अमाउंट ऑफ कार्बन है, और फिर उनको सेकेंड जनरेशन जो बायोफ्यूल है उनके जैसे ही उनको यूज करके बा-, जो बायोफ्यूल है वो बना लिया जाता है, ठीक बात है। तो अब क्या पता लगता है इसमें फोर्थ जनरेशन बायोफ्यूल्स कैसे बनते हैं, खास करके ऐसी नॉन फूड क्रॉप्स जिनमें हम लोगों ने जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके कार्बन का कंटेंट बढ़ा दिया है और उसके बाद हम लोगों ने इसे फ्यूल बनाया है, that fuel will be known as fourth generation biofuel, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, first generation by the use of food crops, second generation by the use of non food crops, third generation by the use of algae, and fourth generation is the, uh, use of, uh, genetically engineered crop जिनमें कार्बन का कंटेंट बढ़ा दिया है और फिर उनको अल्टीमेटली फ्यूल बनाने के लिए यूज कर लिया गया है, ठीक है। तो these are the, uh, current affairs of the part 1 of the August. हम लोग कल करेंगे अगस्त के पार्ट 2, ठीक है। तो इतना एक बार रिवाइज करना। तो हम लोग कल मिलते हैं सुबह 7 बजे ही। तो thank you so much and all the best.
Hi, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप यूपीएससी 2021 के प्रीलिम्स के लिए सीरियस हैं तो हमारा क्रैश कोर्स जरूर ज्वाइन कीजिए। कोर्स की डिटेल्स आपको हमारी वेबसाइट जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में होगा उस पर मिल जाएंगी, नहीं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पर।